Hello everyone, welcome to Pinnacle Classes. Myself Nisha Jangra and I am here to teach you the maths of uh, Delhi Police. Uh, हम लोग आज एक्चुअली एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है uh, अपना Ratio and Proportional, जिसको हिंदी में बोलते हैं अनुपात और समानुपात। Ratio and Proportional uh, अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है। इम्पोर्टेंट टॉपिक क्यों है? क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है जो हमें हर टॉपिक के अंदर देखने को मिलेगा। हर टॉपिक के अंदर देखने को मिलेगा मतलब आ, जैसे हम कोई भी टॉपिक लगा रहे हैं, टाइम एंड वर्क का लगा रहे हैं, उसमें हमें रेशियो देखने को मिल जाएगा। रेशियो मतलब जैसे कोई भी वैल्यू है <clears throat> two ratio three, five ratio nine, इस टाइप की वैल्यूज़ मैं बता रही हूँ। <clears throat> इस टाइप की वैल्यूज़ हमें देखने को मिलती हैं, ठीक है। जैसे हमने देखा होगा H C F and L C M में भी कई बार रेशियो देखने को मिल गया, नंबर सिस्टम में भी कई बार रेशियो देखने को मिलता है, टाइम एंड वर्क में मिल जाएगा। तो बहुत सारे हमारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, या मैं बोल दूं कि मोस्टली हर चैप्टर में कहीं ना कहीं रेशियो का कुछ पार्ट तो डेफिनेटली हमें मिलेगा ही, ठीक है। तो ये टॉपिक पढ़ना अपने आप में इंपॉर्टेंट तो इसलिए है कि भाई एग्जाम में आना है, दूसरा इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि ये एक ऐसा टॉपिक है जो मुझे हर टॉपिक के अंदर हेल्प करेगा, हर टॉपिक के अंदर मेरी ये हेल्प करेगा, ठीक है। और बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो अगर हम उनको मेथड से जाएं या फॉर्मूले से करें तो उनको सॉल्व करना मुश्किल पड़ता है। वहीं अगर मैं उस क्वेश्चन को या फिर उस प्रॉब्लम को रेशियो से सॉल्व करती हूँ तो वो बहुत ईजीली हो जाती है। तो इसलिए भी रेशियो सीखना इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि हमें मतलब ये एक ऐसी चीज़ है जो हर टॉपिक को करने में मेरी हेल्प कर रही है। तो क्यों ना मुझे इस टॉपिक को अपना बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना चाहिए, है ना। हर चीज़ में आ रहा है, यानी कि हर टॉपिक में आ रहा है, तो बहुत अच्छे से सीखना चाहिए। और दूसरी बात, बहुत इजी टॉपिक है, रेशियो का जो टॉपिक होता है बहुत इजी है। <clears throat> इसमें जो लैंग्वेज वाले क्वेश्चंस आते हैं हर टॉपिक में आते हैं, तो इसमें दोनों टाइप के, ऑब्वियसली दोनों टाइप के रहते हैं, सिंपल भी मिलेंगे, डिजिट दे रखी हैं, और लैंग्वेज वाले भी। और लैंग्वेज वाले क्वेश्चंस तो इसके अंदर इतने ईजी होते हैं, बोलते नहीं है नॉर्मली कि हमसे लैंग्वेज वाले क्वेश्चन नहीं होते, वैसे वाले हो जाते हैं, लैंग्वेज में फंस जाते हैं। तो Ratio and Proportion आपको ऐसा टॉपिक मिलता है जहाँ पे आप ये नहीं बोल सकते कि हम लैंग्वेज में फंस जाते हैं, ठीक है। तो लैंग्वेज में ना फंसे वो एक ऐसा टॉपिक हमारा Ratio and Proportion होता है, जिसकी लैंग्वेज में बोलूँ बहुत स्मूथ होती है, बहुत ईजी होती है, इजीली सॉल्व कर सकते हैं। ओके, <coughs> चलो स्टार्ट करते हैं हमारा topic Ratio and Proportion। Hindi में बोलेंगे हम लोग अनुपात और समानुपात, ठीक है। टॉपिक तो बता दिया मैम आपने, Ratio and Proportion, समानुपा अनुपात और समानुपात। होता क्या है रेशियो के अंदर, रेशियो का मतलब क्या होता है? देखो, एक बार पहले डेफिनेशन देख लेते हैं क्या है। मैं नहीं कह रही कि डेफिनेशन आप रटो, आपके दो नंबर की पेपर में आएगी, नहीं होता था उसमें स्कूल डेज में तो यही रहता है ना, आपको याद करनी होती है, लिखो उस चीज़ को, जितनी स्टेप करते जाओगे उतने नंबर मिलेगा। मैं बिल्कुल वो चीज़ नहीं कह रही हूँ, लेकिन एक बार फिर भी अपना बेसिक क्लियर करने के लिए, अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करने के लिए हमें डेफिनेशन देखनी पड़ती है। देखो, the relation the relation between two numbers which shows how much bigger one quantity is than another. Hindi में देखते हैं, दो संख्याओं के दो संख्याओं के बीच का संबंध जो बताता है कि एक संख्या दूसरी से कितनी बड़ी है। ठीक है, Ratio एक्चुअली वो छोटी से छोटी क्वांटिटी, छोटी से छोटी मतलब जो हमारी डिजिट्स होती है ना Ratio में, देखो कभी बचपन में याद आ रहा होगा ऐसे सॉल्व किया हुआ, ऐसे होंगे हमारे पास क्वेश्चंस आते थे, ये सिक्स्थ या सेवन्थ क्लास में आ जाता है Ratio का। उसमें देखो ये क्या होगा, कभी टू रेशियो सिक्स दे रखा है और एक नंबर में क्वेश्चन आ रखा है, हम इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में बनाना है, तो हम इसको क्या करते थे, वन रेशियो थ्री लिख देते थे, है ना, ऐसे इसको सॉल्व करते थे ना। तो देखो Ratio का मतलब वो सिंपलेस्ट फॉर्म, वो छोटी से छोटी संख्या जो हमने बड़ी डिजिट्स को सॉल्व करके छोटी में कन्वर्ट कर दिया। अब यहाँ छोटी में क्यों कन्वर्ट करते हैं हम, अब मान लो ये तो छोटी छोटी डिजिट थी दो और छः, मैं इजीली बता सकती हूँ, जैसे छः बड़ा है दो से, ठीक है, लेकिन जब बहुत बड़ी बड़ी क्वांटिटीज़ हों तो हमें नहीं पता चलता, इसलिए क्या करते हैं उसको सबसे पहले सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करो। ओके, सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद हम यहाँ से ईजिली बता सकते हैं कि कौन सी वैल्यू बड़ी है, कितनी बड़ी है, कितनी छोटी है, कौन सी छोटी है, जो भी क्वेश्चन ने पूछ रखा है हम यहाँ से हर चीज़ का आंसर दे सकते हैं। ठीक है, तो यही डेफिनेशन ने बोल रखा है कि दो संख्याओं के बीच का संबंध बताता है कि एक संख्या दूसरी से कितनी बड़ी है, उसको बोलते हैं Ratio. ओके, प्रोपोर्शन का लास्ट में बाद में देखेंगे, एक बार पहले Ratio को डिस्कस करते हैं। कुछ और टर्म्स हैं इससे रिलेटेड, एक बार वो देखते हैं। देखो Ratio होता क्या है, बोलने में तो Ratio है, ठीक है, हमने डेफिनेशन पढ़ ली। अब देखो Ratio को डिनोट किससे करते हैं हम लोग, Ratio को यहाँ बता देती हूँ, इसको मैं लिख देती हूँ रफ, ठीक है, पेपर में करते थे ना बचपन में, बचपन में मतलब स्कूल डेज में पेपर में करते थे ना मैथ्स में, साइड में लाइन लगा के रफ, एक बार वैसे ही लेके चलते। देखो आ, मैंने लिख दिया कोई भी डिजिट है टू रेशियो थ्री, ठीक है, टू रेशियो थ्री। मैम आप तो बोल रहे हो टू रेशियो थ्री है, मुझे तो दिख रहा है ये दो फिर दो बिंदी और तीन है, इन बिंदियों को ही Ratio बोलते हैं। ये जो दो बिंदी लगाते हैं इनको ही हम लोग Ratio बोलते हैं। ये जो दो हैं बिंदियाँ इनको Ratio बोलते हैं, ठीक है। यानी कि मैं मुझे लिखना है पाँच रेशियो सात, तो मैं लिखूंगी पाँच रेशियो सात, ठीक है। ये तो बेसिक चीज़ है मैम, आप ये क्यों बता रहे हो, इसलिए बता रही हूँ ताकि एक बार जिसको आप लोगों को पता है ठीक है, लेकिन कोई तो होगा ना जिसको नहीं पता, कोई तो होगा जिसको नहीं पता, लेकिन एक बार ये है कि सबके बेसिक एक बार सबका क्लियर हो जाए, जिसको पता है बहुत अच्छी बात है, उसका रिवीजन हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, इसी चीज़ को मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, पाँच बटे सात, <coughs> सॉरी पाँच रेशो सात को ही मैं पाँच बटे सात भी लिख सकती हूँ, ठीक है। किसी ने मुझे डिजिट दे रखी है तीन बटे सात, तो मैं इस चीज़ को रेशो में कैसे लिखूंगी, तीन रेशो सात, यानी कि ऊपर वाली डिजिट को पहले लिखना है, फिर ये दो बिंदी दो डॉट यानी कि रेशो लगाना है, फिर मुझे डिनोमिनेटर यानी कि नीचे वाली डिजिट को उतारना है। ये रहता है हमारा रेशियो, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ यही बता रखी है कि रेशियो को डिनोट कैसे करेंगे। यहाँ पे जैसे मैंने डिजिट लिए ना पाँच सात तीन सात, इस टाइप से ना लेके मैं एक्स एंड वाई के फॉर्म में समझा देती हूँ। तो एक्स एंड वाई भी, एक्स रेशियो वाई भी बोल सकते हैं और इस चीज़ को हम एक्स बाय वाई भी बोल सकते हैं। पहली चीज़ तो होगी हमारे पास ये, ठीक है। दूसरा देखो, दूसरा हमें मिलता है वर्गानुपात। वर्गानुपात को कैसे डिनोट करेंगे, देखो वर्ग, वर्गानुपात बना है वर्ग प्लस अनुपात से, अनुपात यानी कि रेशियो, वर्ग यानी कि स्क्वायर। तो हमें जो रेशियो गिवन है एक्स रेशियो वाई, उसका वर्ग करना है, उसका स्क्वायर करना है। आया समझ? वर्गानुपात मतलब जो हमें अनुपात, जो हमें रेशियो दे रखा है, मुझे उसका स्क्वायर करना है, मुझे उसका वर्ग करना है। तो एक्स रेशियो वाई का हो जाएगा X square ratio Y Y square. मैं क्वेश्चन दे दूं आप लोगों को, जैसे वन रेशियो थ्री, इसका वर्गानुपात निकालना है तो कैसे निकालेंगे? देखो वन का स्क्वायर वन, तीन का स्क्वायर नौ, तो वन रेशियो नाइन इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। आते हैं क्वेश्चन ऐसे पूछेंगे कि डिजिट दे दी कुछ भी, जैसे मैंने अभी दी थी, इसका वर्गानुपात निकालो या फिर इसका वर्गमूलानुपात निकालो, घना घनानुपात निकालो, इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो उसके लिए एक बार इनको देखना जरूरी है। क्वेश्चंस लगाएंगे, मैं मना नहीं कर रही, लेकिन थोड़ी देर बाद लगाएंगे। एक बार बेसिक देखना कंपलसरी है। मेरी क्लास में हो तो मैं तो यही बोलूँगी कंपलसरी है, बाकी आपकी मर्जी है, आपको बेसिक करना है नहीं करना, डायरेक्ट क्वेश्चन लगाने वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। देखो थर्ड है हमारे पास वर्गा वर्ग मूलानुपात यानी कि स्क्वायर रूट। <coughs> स्क्वायर रूट जो रेशियो दे रखा है उसका स्क्वायर रूट बनाना है, तो root x ratio root y. जैसे मैं क्वेश्चन दे दूं आप लोगों को, चार रेशियो नौ है, इसका मुझे स्क्वायर रूट निकालना है यहाँ से, तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे रूट चार रेशियो रूट नौ, दो रेशियो तीन, आंसर कितना आ गया दो रेशियो टी दो रेशियो तीन, इस टाइप से हो जाएगा। नेक्स्ट देखो घनानुपात, इसमें क्या है <clears throat> घनानुपात, घन यानी कि क्यूब, अनुपात यानी कि रेशियो। जो रेशियो मुझे गिवन है मुझे उसकी घन यानी कि उसकी क्यूब लगानी है। रेशियो था एक्स रेशियो वाई, क्यूब लगा दो X square ratio Y square. इसका अपोजिट ले लो, घना घना मूलानुपात, क्यूब रूट वाले में जो भी रेशियो मुझे गिवन है उसकी मैंने क्यूब लगा दिया, क्यूब रूट लगा दिया, ठीक है। देखो नेक्स्ट आता है एक मेरे पास यहाँ से ओके, छठी टर्म जो है वो हमारे पास है यहाँ से इन्वर्स Ratio, जिसको बोलते हैं व्युत्क्रम अनुपात। इन्वर्स Ratio के अंदर क्या है, एक्स रेशियो वाई दे रखा है, ठीक है, मुझसे उसका इन्वर्स Ratio पूछ लिया तो मैं क्या लिखूंगी, वाई रेशियो एक्स, ठीक है। अब मन में एक डाउट आएगा, जैसे आ, किसी भी डिजिट का मुझे करना है, मेरे को कोई भी मान लो डिजिट गिवन है टू टू डिजिट मुझे गिवन है, मैं बोलूँगी इसका इन्वर्स करो, इसका व्युत्क्रम निकालना है, तो मैम आपने तो बता रखा है वन बाई टू होता है, थ्री का ऐसे ही निकालना हो तो वन बाई थ्री होता है, ठीक है। तो देखो मेरे पास दो रेशियो तीन था, इसका इन्वर्स कैसे निकालूंगी मैं, दो रेशियो तीन का इन्वर्स हो गया वन बाई टू और वन बाई थ्री, लेकिन आपने तो बताया अभी एक्स वाई का वाई एक्स हो जाना था, यानी कि यहाँ पे मेरा आंसर तो आना चाहिए तीन रेशियो दो, ठीक है। तो देखो यहाँ से मेरे पास वैल्यू इतनी आ गई। अब देखो तीन ऐसी वैल्यू मुझे यहाँ उसकी ऐसी वैल्यू से मल्टीप्लाई करानी है जो तीन से भी पूरी पूरी कट जाए और दो से भी पूरी पूरी कट जाए। <clears throat> जब भी ऐसे आ जाए फ्रैक्शन के अंदर हमें Ratio मिले तो हमें एक ऐसी वैल्यू ढूंढनी होती है जो दोनों फ्रैक्शंस के डिनोमिनेटर को पूरा पूरा काट दे, ठीक है। ऐसी वैल्यू यानी कि हमें उनका एलसीएम लेना होता है। यहाँ पे तीन और दो का एलसीएम कितना आएगा, छः, दो तिया तीन दूनी, आ गया आंसर वही तीन दो। तो बीच का ये एक दो स्टेप बोलूँगी मैं इसको, पहले तो वन बाय में करो फिर उसका एलसीएम से मल्टीप्लाई। तो बीच के दो स्टेप ना करने पड़े, इन दो स्टेप्स को अवॉइड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, टू रेशियो थ्री का इन्वर्स सीधा तीन रेशियो दो लिख देते, ठीक है। जैसे यही था एक्स रेशियो वाई, ठीक है, तो इन्वर्स क्या होगा वन बाई एक्स, यहाँ का इन्वर्स वन बाई वाई, दोनों का एलसीएम कितना आएगा एक्स वाई, यहाँ से भी एक्स वाई, वाई से वाई कैंसिल, एक्स से एक्स कैंसिल, क्या बचता है हमारे पास वाई रेशियो एक्स। आपने इसी चीज़ को यहाँ पे डायरेक्टली लिख दिया वाई रेशियो एक्स, ठीक है। तो इन्वर्स Ratio का मतलब हमें सिर्फ Ratio को उल्टा कर देना है, पीछे वाली चीज़ को आगे लिख दो, आगे वाली चीज़ को पीछे लिख दो, इतना काम धाम ना करना पड़े इसलिए हम इसको डायरेक्ट करना सीख रहे हैं। ओके, देखो ये टर्म्स पढ़ी हमने, मैं ये नहीं बोल रही इंपॉर्टेंट नहीं है, काम की चीज़ें हैं, ठीक है। लेकिन अब जो मैं आपको बताने वाली हूँ ये पाँच से छः चीज़ें ऐसी हैं जो आपको Ratio और इसका Ratio and Proportion टॉपिक की जान बोल सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये। कैसे, ये जो छः से सात चीज़ें अभी मैं बताने वाली हूँ सिर्फ इनके ऊपर ही पूरा का पूरा चैप्टर इन्हीं चीज़ों के आसपास मंडराता है, ठीक है। इनसे बाहर रेयर ही कोई होता होगा क्वेश्चन आता हो, एक बार ये चीज़ें सीख लेना, आपको अंदर से ही कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ क्वेश्चन हो रहे हैं, कि हाँ मेरे को आ गया है। तो ये छः से सात चीज़ें अपनी कॉपी में उतार लेना, ध्यान से याद कर लेना अभी, अभी जब बताऊं तभी याद कर लेना, बिल्कुल भी ये सोच के मत रखना कि अपना कॉपी में उतारूंगा या उतारूंगी तब याद कर लूंगी, थोड़ी देर बाद याद कर लूंगी, अभी पढ़ा रही हूँ तभी के तभी याद कर लो। सबसे ज़्यादा कैपेसिटी होती है हमारे माइंड की जब कोई हमें पढ़ा रहा होता है उसी टाइम चीज़ों को याद करने की। छोड़ दी उस टाइम की बाद में कर लूँगा, नहीं होती, होती भी हैं तो डबल टाइम में होती हैं। जितना आप अभी कर पाओगे, जितना आप अभी गेन कर पाओगे, उसकी आधी कैपेसिटी हो जाती है माइंड की जब हम चीज़ों को बाद में करते हैं, ठीक है। तो अभी बता रही हूँ तो इसका मतलब बता रही हूँ तो पहले तो सुनो उस चीज़ को, समझो और तभी के तभी उसको याद करके रख दो, ठीक है। और ये करने के बाद आपको रेयर ही किसी क्वेश्चन में दिक्कत आएगी। देखो सबसे पहले तो ये तीन चीज़ें देखो, पहली, दूसरी, तीसरी, तीन चीज़ें क्या हैं ये देखो। क्वेश्चन में मिलेगा हमें कोई भी दो वैल्यूज़ दे रखी हैं, कोई भी दो वैल्यू दे रखी हैं, जैसे मैंने वैल्यू दे दी दो और तीन, ठीक है। ऐसे हमें वैल्यूज़ गिवन होंगी कि ऐसे लिख देती हूँ, ए की वैल्यू है दो, बी की वैल्यू है तीन, ऐसे मुझे कुछ ना कुछ वैल्यू गिवन होंगी और क्वेश्चन की डिमांड होगी कि मुझे वहाँ पे निकालना है मीन प्रपोर्शन, मध्यानुपाती निकालना है वहाँ पे। क्वेश्चन में दो डिजिट गिवन होंगी और बोलेगा मध्यानुपाती निकालना है, मुझे मीन प्रपोर्शन निकालना है। तो मीन प्रपोर्शन के लिए फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, under the root A B, under the root A B. जो भी वैल्यू गिवन है उसको रूट में कर दो, under the root A B, जो भी वैल्यू गिवन है उसको रूट में करो, उन दोनों की मल्टीप्लाई कराओ, आंसर अगर परफेक्ट स्क्वायर आता है तो उसको रूट से बाहर निकाल दो और ऑप्शन से मैच करो, कौन सा ऑप्शन है उसको टिक करो, आगे बढ़ो। आई बात समझ? मीन प्रपोर्शन निकालने के लिए क्या बताया है, under the root A B, under the root A B, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास थर्ड प्रोपोर्शन। थर्ड प्रोपोर्शन बोलते हैं तीसरा समानुपात। ओके, तीसरा समानुपात निकालने के लिए क्या फॉर्मूला होता है हमारे पास, बी स्क्वायर बटे ए, बी स्क्वायर बटे ए। जैसे इसका निकालना हो मुझे तो क्या करूंगी, बी का स्क्वायर बटे ए, नौ बटे दो मेरे यहाँ से आंसर आ जाए। कुछ करना था, कुछ मुश्किल था, कुछ भी नहीं करना था, बस ये फॉर्मूले हैं तीन, इनको रट लो, आते हैं। और यहाँ से क्वेश्चन, मैं फिर बार बार कह रही हूँ, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, मीन प्रपोर्शन निकालना है, थर्ड प्रपोर्शन निकालना है, फोर्थ प्रपोर्शन निकालना है, इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। नहीं विश्वास हो रहा मेरी बातों पे, अभी आगे क्वेश्चंस लगाएंगे, वहां दिखा दूंगी कौन सी शिफ्ट में कौन से पेपर में कब पूछा गया है, ठीक है। और करना क्या है, सिर्फ ये तीन फॉर्मूले हैं, इनको याद करके जस्ट हमें वैल्यूज ही पुट करनी है, जस्ट हमें वैल्यूज ही पुट करनी है। यहाँ पे कुछ मुश्किल काम है, फॉर्मूला तीन फॉर्मूले और वो भी इतने लंबे चौड़े नहीं है, छोटे छोटे तो फॉर्मूले हैं और इनमें भी जस्ट वैल्यू ही रखनी है, कोई बड़ा काम थोड़ी है। देखो फ्री के नंबर बोल सकते हैं बल्कि यहाँ से तो हम।
थर्ड प्रोपोर्शन समझ आया? थर्ड प्रोपोर्शन, तीसरा समानुपात। इसके बाद आता है फोर्थ प्रोपोर्शन। फोर्थ के लिए क्या फॉर्मूला होता है हमारे पास? फोर्थ समानुपाती, चौथा समानुपाती के लिए बीसी बटे ए, बीसी बटे ए, ठीक है। जैसे मुझे यहाँ पे सी की भी वैल्यू गिवन है पाँच, तो इस क्वेश्चन में कैसे निकलूँ निकालूंगी? बी सी, बी गुना सी बटे ए, ए यानी कि दो, पंद्रह बटे दो, यही मेरा आंसर आ गया। कुछ लंबा चौड़ा काम थोड़ी करना है। तो देखो तीन फॉर्मूले बताए हैं मैंने। सबसे पहले बताया मीन प्रपोर्शन, मध्यानुपाती, उसके लिए क्या होता है under the root A B, ठीक है। सेकंड बताया मैंने थर्ड प्रोपोर्शनल, तीसरा समानुपात, उसके लिए क्या होता है हमारे पास बी स्क्वायर बटे ए, बी स्क्वायर बटे ए, बी का वर्ग बटे में ए। तीसरा होता है हमारे पास फोर्थ प्रोपोर्शनल, चौथा समानुपात, उसके लिए क्या होता है बी सी बटे ए, बी गुना सी बटे ए। अभी तीनों को याद कर लेना, अभी तीनों को याद कर लेना, दिमाग में सेट हो जाएंगे। आगे देखो, इसको रब कर दूं ताकि ये जब आपको नोट्स मिले तो यहाँ दिक्कत ना आए, कुछ खिचड़ी टाइप से ना दिखे। आगे देखते हैं, तीन टर्म्स तो ये बहुत इंपॉर्टेंट थी। इसके अलावा देखो तीन टर्म और हैं, इसमें क्या बता रखा है ध्यान से सुनना। हमें ना क्वेश्चंस गिवन मिलेंगे, ठीक है। क्वेश्चंस में मुझे रेशियो इस फॉर्म में गिवन मिलेगा, जैसे x बटे तीन रेशियो y बटे दो, ऐसे वैल्यूज गिवन मिलेंगे, ठीक है। तो वहाँ पे हम पहले तो x एंड y की वैल्यू निकालेंगे, तभी तो फिर आगे की जो क्वेश्चन की डिमांड होगी उसको सॉल्व कर पाएंगे, सीधा थोड़ी कर पाएंगे। पहले x की वैल्यू चाहिए होगी, y की वैल्यू चाहिए होगी, ठीक है। देखो अगर क्वेश्चन मुझे ऐसे दे रखा है, ऐसे मतलब इस फॉर्मेट में दे रखा है, जैसे x बटे कोई वैल्यू, y बटे कोई वैल्यू, अगर मुझे ऐसे दे रखा है तो क्या करते हैं, जो इसके नीचे वैल्यू है वही आंसर, जो इसके नीचे वैल्यू है वही इसका आंसर। X की वैल्यू तीन, y की वैल्यू दो, x की वैल्यू तीन, y की वैल्यू दो। ऐसे कैसे हम रट लें, है ना, आएगा कहीं के दिमाग में, ऐसे कैसे हम सीधा रट लें। देखो क्यों आई है ये चीज़ वो और बता देती हूँ ताकि वो दिमाग में सेट हो जाए। देखो मैंने बोला x बटे तीन बराबर है y बटे दो, मुझे ये चीज़ गिवन है, है ना। देखो x को यहीं रहने दो, y वहाँ पे ऊपर है, यहाँ पे नीचे आके भाग में, ठीक है। ये दो एज इट इज़ यहीं रखो, तीन ये नीचे भाग में था, ऊपर चला जाएगा वहाँ पे। वैल्यू क्या आई है, x की वैल्यू मेरी तीन आ गई, y की वैल्यू मेरी दो आ गई, ठीक है। तो ये हर क्वेश्चन में मुझे ना करना पड़े, हर क्वेश्चन में मुझे ऐसे करके ना देखना पड़े, इन सब चीज़ों को नेग्लेक्ट करें, अवॉइड करें, इसलिए मैं डायरेक्ट फॉर्मूला बता।
इसलिए मैं डायरेक्ट फॉर्मूला बता रही हूँ। क्या फॉर्मूला भी क्या है, सिंपल सी बात है, जो उसके नीचे वैल्यू है वही उसका एग्जैक्ट आंसर आएगा। आ भी रहा है, चेक कर लो, x की वैल्यू तीन, यहाँ पे भी x की वैल्यू कितनी आई है, तीन आई है। Y की कितनी आ रही थी मेरी दो, यहाँ पे भी y की कितनी आई है दो। इसका मतलब जो आपने लिखी है ना ये बात, ये बिल्कुल ठीक, ठीक है। तो जब भी ऐसे क्वेश्चन गिवन हो, और आएंगे ऐसे क्वेश्चन, ये नहीं है मैं बेसिक के नाम पे आपको इतनी सारी चीज़ें बता रही हूँ, बिल्कुल नहीं बता रही ना। मुझे पर्सनली ये चीज़ अच्छी लगती कि आप बेसिक में वो चीज़ें बताओ जो हमारे पेपर में आई नहीं रही, ठीक है। आप ट्वेल्थ की आ, अपने एमएससी बीएससी हम उसकी पढ़ाई नहीं करनी, जो चीज़ें हमारे पेपर में आ रही हैं हमें जस्ट वही करनी है, ओके। अब देखो आएंगे ये चीज़ें क्वेश्चंस में हंड्रेड परसेंट आएंगी, और वहाँ पे दिक्कत आएगी ये कि एक्स की कैसे निकालूं, वाई की वैल्यू कैसे निकालूं, तो वहाँ पे वो दिक्कत ना आए, वो चीज़ अवॉइड करें, इसलिए यहाँ पे बता रही हूँ, एक बार ध्यान से सुन लेना। ऐसे ही मुझे जब तीन चीज़ें होंगी, यहाँ पे तो दो ही वेरिएबल दे रखे थे ना एक्स और वाई, यहाँ पे अगर मुझे तीन दे रखी हैं X Y Z A B C P Q R, कुछ भी हो सकता है। देखो मैंने बताया जो वैल्यू है उसी को नीचे उतार लो, जो वैल्यू है उसी को नीचे उतार लो, जो वैल्यू है उसी को उतार, यानी कि x की वैल्यू आ जाएगी चार, y की दो, z की आ जाएगी पाँच। ओके, ये भी इसी फॉर्मूले से आप निकाल के देख सकते हो, इसी मेथड से, अगर आपको कंफर्म ही करना है तो, अदरवाइज सीधा याद रख लो, हो जाएगा। इसके बाद देखो ये तो वैल्यूज बताई हैं मैंने जब बटे में दे रखी हूँ, जब भी हमें वैल्यूज बटे में दे रखी हूँ तो कैसे सॉल्व करना है मैंने आपको वो बताया है, ठीक है। अब देखो पांचवी चीज़ क्या है हमारे पास, <clears throat> जब हमें Ratio ऐसे मल्टीप्लाई में दे रखा हो, ऐसे मल्टीप्लाई का मतलब जब हमें वेरिएबल्स के साथ, वेरिएबल किसको बोलते हैं, देखो वेरिएबल बोलते हैं जो वैल्यू वेरी होती है, जो वैल्यू चेंज होती है, जैसे एक्स वाई जेड, जो अल्फ़ाबेटिकल चीज़ें होती है ना उनको वेरिएबल्स ही बोलते हैं, ठीक है। वेरिएबल जैसे किसी क्वेश्चन में एक्स की वैल्यू पाँच आ गई, किसी क्वेश्चन में एक्स की वैल्यू दस आ गई, किसी में पचास आ गई। एक्स की एक वैल्यू थोड़ी है, रीजनिंग थोड़ी पढ़ रहे हैं हम लोग कि एक्स की वैल्यू वही चौबीस हर किसी में वही रहेगी, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू हर क्वेश्चन में अलग अलग आती है, तो इसका मतलब क्या हुआ, एक्स हमारा वेरिएबल है, हर जगह उसकी वैल्यू वेरी करती है, चेंज करती है, ठीक है। पर छोड़ो, हमें क्या लेना देना क्या वेरिएबल है क्या नहीं, हमें नहीं पता। देखो जब भी ऐसे एक्स वाई जेड या पी क्यू आर किसी के साथ गुना में कोई डिजिट दे रखी है, ठीक है, अब मुझे यहाँ से वैल्यू निकालनी है कि एक्स की वैल्यू क्या आएगी, वाई की वैल्यू क्या आएगी, जेड की वैल्यू क्या आएगी। देखो जब भी मुझे एक्स की वैल्यू निकालनी है, एक्स की वैल्यू निकालनी है तो एक्स को छुपा लो, बच गया क्या, पाँच और तीन, गुना करा दो। एक्स की वैल्यू के लिए करेंगे हम पाँच तिया पंद्रह। अगर मुझे ऐसे ही y की वैल्यू निकालनी है, y की वैल्यू निकालनी है, y को छुपा लो, बच गया क्या, तीन गुना दो, तीन गुना दो छः, y की वैल्यू आ गई छः। ऐसे ही मुझे z की वैल्यू निकालनी है, z के लिए z को छुपा लो, बच गया क्या, पाँच गुना दो दस, z की वैल्यू कितनी आएगी मेरी, पाँच गुना दो दस।
सेम आ रही है, एक्स की पंद्रह, ठीक है, वाई की छः, जेड की दस। यही सब चीज़ें मैंने डायरेक्टली लिख रखी हैं ताकि टाइम वेस्ट ना हो। अगर मैं यहाँ लिखती ना आपके सामने इतनी सारी चीज़ें, बहुत सारा टाइम वेस्ट होता, आपका भी और मेरा तो क्या ही है, आपका बहुत सारा टाइम वेस्ट होता, इसलिए मैंने इनको पहले ही लिख लिया ताकि दिक्कत ना आए। ठीक है, अब मैं इजीली इनको समझा सकती हूँ। तो समझ आया? जब भी चीज़ ऐसे हमें वैल्यू बटे में दे रखी हो तो वही आंसर है, और जब भी हमें वेरिएबल के साथ गुना करके वो वैल्यू दे रखी हो तो जो वेरिएबल की वैल्यू निकालनी है उसको छुपा लो, बाकी की सबकी गुना करा दो। यहाँ पे मान लो एक और होता, मान लो यहाँ पे टू पी और होता, तो भी क्या कैसे निकालते हैं, एक्स की निकाल रही हूँ तो पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस आ जाती। ठीक है, उसकी भी ऐसे ही निकाल सकते हैं हम सबकी। तो चाहे चार वेरी यहाँ पे चार डिजिट हो, पाँच हो, कितनी भी हो, हमें बस एक बार ये देखना है कि कैसे निकालनी, उसके बाद डिजिट्स अपने आप निकलती चले। ओके, इसके बाद देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर छः ना क्या है ये, फॉर्मूला नंबर छः और सात, बस यही है, इतने ही। छठे में देखो क्या बता रखा है, छठे में मैंने बता रखा है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। ठीक है, कई कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो अटक जाते हैं, हम डायरेक्ट उनको नहीं निकाल सकते, वहाँ पे हमारी हेल्प करती है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, खास करके वहाँ पे काम करती है हमारी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। जैसे देखो दो रेशियो दे रखे हैं हमें, ठीक है, पहला रेशियो क्या था, एक्स रेशियो वाई, और यहाँ था ए रेशियो बी। ठीक है, देखो हमें दो रेशियो गिवन होंगे, पहला रेशियो गिवन है एक्स रेशियो वाई, दूसरा रेशियो गिवन है मुझे ए रेशियो बी। ठीक है, अब देखो वैसे तो दूसरा मेथड उससे भी सारे क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएंगे, लेकिन मैंने बताया, अभी दोबारा से रिपीट कर रही हूँ, जहाँ पे वैल्यू चेंज हो वहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हमारी बहुत हेल्प करती है। वैल्यू चेंज, ये वाली जो वैल्यू है, जैसे मान लो यहाँ पाँच था, यहाँ मान लो दस होता, पंद्रह होता, कुछ भी होता, मैंने चलो सेम मान ली, सेम में भी कर सकते हैं, अलग अलग हो तो दोनों में, मतलब हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन को दोनों जगह अप्लाई कर सकते हैं, इसीलिए मैं इसको सिखा रही हूँ। दूसरा मेथड सिखाती हूँ वो एक ही जगह लगता, ये सिखा रही हूँ ये दोनों जगह लग रहा है। तो दूसरा मेथड जब क्वेश्चन आएंगे ना, वो मोस्टली जो एज के क्वेश्चन होते हैं, आयु संबंधी जो प्रॉब्लम्स होती हैं, उनमें सोल्व वहाँ पे लगाते हैं हम लोग। ठीक है, तो एक बार क्रॉस को देखो क्या करना है। सबसे पहली बात तो हमें दो रेशियो गिवन होंगे, जैसे मान लो कुछ भी दे रखा है, ए और बी नहीं, राम और श्याम मान लेती हूँ, ठीक है, उनकी ये मान लो आय है, ये व्यय है, ये बचत है, इस टाइप के तीन, जब तीन मुझे इसमें तीन चीज़ें दे रखी हूँ, आय दे दी, व्यय दे दी और बचत दे दी, इस टाइप से हूँ। ठीक है, तो दो रेशियो गिवन होंगे और यहाँ पे दो मुझे वैल्यूज़ मिलेंगी। ये दोनों वैल्यू सेम भी हो सकती हैं, दोनों वैल्यू अलग भी हो सकती हैं। सॉल्व कैसे करना है देखो, इन दोनों की पहले करनी है मल्टीप्लाई, पाँच भी आ गया यहाँ से, उसमें से घटाना है मुझे ये पाँच ए, ठीक है, बराबर इन दोनों की मल्टीप्लाई यानी कि एक्स बी माइनस इन दोनों की मल्टीप्लाई यानी कि ए वाई। ये यहाँ से फॉर्मूला, ये यहाँ से फॉर्मूला बन गया, ठीक है। ये, ये क्या लिख रखा है आपने, मैंने ये पैटर्न बना रखा है, यानी कि मुझे ये वाला पैटर्न सॉल्व करना है। कैसे, इसकी गुना इससे माइनस इसकी गुना इससे, हमें ये पैटर्न फॉलो करना है, इसलिए मैंने बना रखा है ताकि दिक्कत ना आए किसकी किससे कराई है, इस टाइप से करके अपने दिमाग में सेट कर लो, ठीक है। ये था हमारा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। समझ आया है, बहुत अच्छी बात है। अगर थोड़ा बहुत भी डाउट है, नहीं समझ आया, क्वेश्चंस करेंगे हंड्रेड परसेंट समझ आएगा, ठीक है। एक बार चीज़ें देख लो, आगे चल के और भी ज़्यादा क्लियर होने वाली है क्वेश्चंस के अंदर। ओके, ये देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या मैम आप तो सबको इंपॉर्टेंट बता रहे हो, कितनी ही चीज़ें बताई हैं मैंने, कितनी ही चीज़ें बताई हैं, जि, जिस पे ये लिख रखा है ना मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये तो सात ही चीज़ें हैं बस, ये सिर्फ सात चीज़ें हैं। इनको तो ये मान लो अगर आप Ratio and Proportion कर रहे हो तो इन सात चीज़ों को, सात फॉर्मूलाज को, सात को अपने दिमाग के अंदर बिल्कुल पूरी तरह से जमा के बिठा लो इनको, ठीक है। बोलते ना घोट के पी जाओ, तो वो कर लो। अगर आपको Ratio and Proportion के सारे क्वेश्चन लगाने, ये सात चीज़ें तो आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट करनी पड़ेंगी। ओके, देखो ये क्या है, अगर मुझे रेशियो गिवन है A ratio B, B ratio C, और मुझसे पूछ रखा है ए बी सी की वैल्यू, ठीक है, मुझसे पूछ रखी है ए बी सी की वैल्यू। सबसे पहले तो उतार, तीनों को लिख लो, ए बी सी तीनों को लिख लिया, ठीक है। अब देखो जिसके नीचे जो वैल्यू दे रखी है ना वही उतार लो। मैं एक बार इसको करके दिखा देती हूँ। पहले मैंने बोला लिखो तीनों को, ए बी सी, जो वैल्यू दे रखी है उसके नीचे उतार दो। जैसे ए रेशो बी दो और तीन है तो ए दो है, इसका मतलब बी तीन है। मैंने बताया था स्टार्टिंग में, पहले वाला होता है ये और दूसरे वाला होता है ये, तो ए दो है लिख दिया, बी कितना है तीन लिख दिया, ठीक है। अगले में चलो बी है मेरे पास एक, यहाँ तो मेरे पास बी की वैल्यू तीन आ रही है, तो तीन रखूँ या एक रखूँ, दोनों रखो, तीन भी रखनी है एक भी रखनी है। यहाँ पे है बी रेशो सी यानी कि एक रेशो सात, एक रेशो सात, लेकिन रखना इसके नीचे, ठीक है, ध्यान रखना, रखना इसके नीचे है, और ऐसे मत कर देना कि यहाँ एक उतार लिया और सात यहाँ लिख दिया, ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में होनी चाहिए जो भी चीज़ें हम उतार रहे हैं। यहाँ पे मैंने उतारा दो तीन स्ट्रेट लाइन में, ठीक है, उसके नीचे उतारी हूँ एक सात, ये भी स्ट्रेट लाइन में, एक रेशियो सात बिल्कुल सीधा, ये मत कर देना यहाँ पे एक उतार दिया सात यहाँ खाली था यहाँ उतार दिया, ठीक है। मान लो यहाँ मेरे पास सी रेशियो डी भी होता।
इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा बढ़ा देती हूँ। यहाँ पे मेरे पास होता सी रेशो डी, इसकी वैल्यू होती मेरे पास दो रेशो पाँच, इसको भी उतार लो, सी रेशो डी। अब सी और डी की वैल्यू कितनी है, सी की तो दे रखी है दो और डी की वैल्यू दे रखी है पाँच। जो भी चीज़ें दे रखी थी उसको जस्ट हमें उतारते चलना है, जिस जिसकी वैल्यू है उस उसके नीचे, ठीक है। अब देखो जो भी जगह खाली है वहाँ उसका पड़ोसी रख दो, जो भी जगह जो भी स्पेस खाली है वहाँ पे उसका पड़ोसी रख दो। कैसे देखना, यहाँ पे खाली है, सी की जगह पे खाली है ना, यहाँ इसका पड़ोसी कौन है, तीन, तो यहाँ मैं लिख देती हूँ तीन। यहाँ पे भी खाली है, इसका पड़ोसी कौन है, यही तीन ही है, तीन लिख दो, ठीक है। यहाँ पे है ये जगह खाली, इसका पड़ोसी कौन है, एक, तो यहाँ पे लिख दो एक। ये जगह खाली है, इसका पड़ोसी कौन है, सात, यहाँ पे लिख दो सात, ठीक है। ये जगह खाली है, इसका पड़ोसी कौन है, दो। ये जगह खाली है, इसका पड़ोसी कौन है, दो, ठीक है। सारी जगह भर दी। अब क्या करना है, कुछ नहीं करना। दो एकम दो, दो दूनी चार, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, छः साते बयालीस, ठीक है। पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह साते एक सौ पाँच। ये मेरा आंसर आ गया, ये मेरा रेशियो, ठीक है। सबसे पहले तो जो वैल्यूज़ गिवन है उसको उतारना है, दूसरे नंबर पे जो जगह खाली है उनको भरना, हमें एक भी जगह खाली नहीं छोड़नी। तीसरे नंबर पे हमें उन सबकी मल्टीप्लाई करानी है, उन सबकी गुना करनी है, आंसर आ जाएगा, ठीक है। एक बार चौथा स्टेप और देख लो, वो क्या है, अगर आंसर आने के बाद ये सारी वैल्यूज़ कट रही हैं, ठीक है, मान लो यहाँ मेरा आ जाता है एक सौ चार, तो ये सारी आपस में कट रही है तो इनको काट दो, काट दो मतलब हमें इनको सिंपलेस्ट फॉर्म में, ऐसी फॉर्म में लेके आना है कि बस ये और आगे नहीं कट रहे, जब तक कटते जाए सारी वैल्यू कटनी चाहिए, पर ये नहीं आगे की दो कट रही है पीछे की नहीं तो आगे की दो काट दी, चारों की चारों वैल्यू जब तक कटती जाए हमें काटनी है। अगर ये क्वेश्चन हो तो तीन वैल्यू है, तीनों की तीनों वैल्यू जब तक कटती जाए हमें उनको काटना है। ओके, यही था इसमें। अब लगाते हैं हम लोग हमारे क्वेश्चंस को, क्वेश्चंस देखते हैं। ओके, सबसे पहले देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर वन। इसमें क्या दे रखा है, आई थिंक फर्स्ट क्वेश्चन से पहले हमें एक बार सेकंड देखना चाहिए। फर्स्ट भी इजी है, मैं ये नहीं कह रही मुश्किल है इसलिए सेकंड देख रहे हैं, बहुत ईजी है इनफैक्ट फर्स्ट तो, लेकिन एक बार हम लोग सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। क्यों? क्योंकि ये चीज़ हमने जस्ट अभी अभी देखी है, अभी अभी सिखाया है ना रेशियो को कैसे सॉल्व करते हैं, वही चीज़ है। तो क्वेश्चन में भी आ रखी है ताकि हम उसको अभी दिमाग में है उसको सॉल्व करके देख लेते हैं एक बार। और देखो क्वेश्चन भी कब का आया हुआ है ये, दो हज़ार बाईस का। अभी मैं कह नहीं रही थी कि आते हैं इस टाइप के जो सात इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको रट लो, इसीलिए क्योंकि क्वेश्चंस आते हैं यहाँ से। देखो क्या दे रखा है मुझे, पी रेशो क्यू।
पी क्यू है, फिर क्यू आर है यानी कि आर भी चाहिएगा, उसके बाद मुझे दे रखा है आर एंड एस यानी कि मुझे एस भी चाहिएगा। तो पी क्यू आर एस पहले चारों को उतार लो। अब देखो पी और क्यू की वैल्यू है चार पाँच, तो चार रेशो पाँच, ठीक है। उसके बाद है क्यू और आर की वैल्यू दे रखी है, पी क्यू क्यू आर की है तीन और चार, तीन और चार। उसके बाद मुझे दे रखी है आर एस की है दो और पाँच, दो और लिख दिया, जिस जिसकी वैल्यू दे रखी है मैंने लिख दी। अब क्या बताया था, जो जगह खाली है उसको उसके पड़ोसी से भर दो। आओ देखो यहाँ पे किसका पड़ोसी कौन है, पाँच, यहाँ पे भी क्या आएगी पाँच, यहाँ पे क्या आ जाएगी वैल्यू चार, यहाँ पे वैल्यू तीन, और यहाँ पे दो है तो यहाँ पे भी दो और यहाँ पे भी। अब क्या करना है, कुछ नहीं करना है, इनकी हमें मल्टीप्लाई कराना, इनकी हमें मल्टीप्लाई कराना। देखो चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस तो आ गया मेरे पास पी की वैल्यू, क्योंकि कितनी आई है पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, पाँच चौके बीस, बीस दूनी चालीस, ठीक है, पापा पच्चीस, पच्चीस चौके, यानी कि मेरा ये पी का, ये क्यू का, ये आर का और ये एस का, पी क्यू आर एस के अब मेरे पास ये वाले रेशियोज आ गए, पी क्यू आर एस के रेशियोज मेरे पास ये आ गए। अब मुझे नहीं पता चार पाँच था पाँच चार कुछ नहीं, अब ये सारा जो डाटा है ये सारा डाटा बिल्कुल किसी भी काम का नहीं है। अब वैल्यूज मेरे पास बस ये है, ठीक है। अब देखो निकालना क्या है मुझे, निकालनी क्या है, क्या बोल रखा है क्वेश्चन ने, पी रेशियो एस, मुझे निकालनी है पी रेशियो एस की वैल्यू, ठीक है। पी कितना है मेरे पास चौबीस और सौ, चौबीस रेशियो मैंने बोला था इनको सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म में करना है, यानी कि जब तक कटे उनको काट के चलना है, या चौबीस से ही दे रखा है, नहीं काट के ही दे रखा है ना, देखो काट लेते हैं इनको, चार से जाएगा, चार से छः पे, ये जाएगा चार से पच्चीस पे, छः रेशो पच्चीस दे रखा है हमें, छः रेशो पच्चीस, मैम ऑप्शन नंबर बी पे हमें छः रेशो पच्चीस दे रखा है, ठीक है, इसलिए था एक बार सेकंड क्वेश्चन कर लेते हैं, ओके। अब देखो एक बार ये देखो, फर्स्ट क्वेश्चन इसके बाद ही उठाएंगे। क्या बोल रखा है मुझे इसके अंदर, रीड करो क्वेश्चन को। चार संख्या इस रेशियो में है, उनके योग का दुगुना चवालीस है, उनके योग का दुगुना कितना दे रखा है चवालीस। देखो चार संख्याएं हैं, लिख लूं, एक रेशो दो रेशो तीन रेशो पाँच। देखो एक बार पहले दोबारा से बताती हूँ बेसिक। जब हमें बचपन में ऐसी वैल्यूज गिवन होती थी, बचपन में क्या गिवन होता था, जैसे मान लो कोई भी दो वैल्यू है ए एंड बी, दो रेशो तीन दे रखा है और उनका योग दे रखा है मुझे मान लो पच्चीस, ठीक है, तो मुझे निकालनी थी बी की वैल्यू।
ये हमें स्कूल डेज में क्वेश्चन गिवन होता था। स्कूल डेज में जो क्वेश्चन आते थे वो इस टाइप से आते थे। कैसे सॉल्व करते थे, कैसे हमें मैम ने सिखा रखा होता था, जो भी वैल्यू दे रखी है ना उनके साथ हम एक्स लगाते थे, ठीक है। फिर योग है तो दोनों को जोड़ दो, दो एक्स और तीन एक्स, पाँच एक्स, ठीक है। पाँच एक्स की वैल्यू कितनी है, पच्चीस। यहाँ से हम लोग एक्स की वैल्यू निकालते थे पाँच, ठीक है। बी की वैल्यू है तो बी की वैल्यू थी तीन एक्स, यानी कि तीन गुना पाँच, तो मैं यहाँ से निकालती थी पंद्रह, ठीक है। तो ये एक्स मान के इतना लंबा चौड़ा प्रोसेस करते थे। ये ना करते हुए अब हमें डायरेक्टली कैसे करना है एक बार वो देखो। क्वेश्चन सेम है, क्वेश्चन सेम है, लेकिन डायरेक्टली कैसे करना है देखो। हमें क्वेश्चन में क्या गिवन है, योग, योग यानी कि सम, मुझे इसके जोड़ से मतलब है। आओ कितना है, तीन दो पाँच, पाँच से पाँच काट दो। मुझे योग कितना दे रखा है पाँच, और वहां पे कितना दे रखा है पच्चीस। पाँच की वैल्यू पच्चीस दे रखी है, एक यूनिट का मान कितना आ गया पाँच। देखो पाँच की वैल्यू पच्चीस दे रखी है तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई पाँच, किसकी पूछी है बी की, पाँच तिया पंद्रह, सीधा आंसर आ रहा है। तो इस टाइप से हमें इसको करना है, ठीक है। एक ऑप्शन मेथड से भी करते हैं, वो मैं बाद में बताऊंगी कैसे करना है, लेकिन वो ऑप्शन मेथड हर किसी क्वेश्चन में लागू नहीं होता। मना भी नहीं कर रही कि लागू होता ही नहीं है, हो भी जाता है कई बार, नहीं भी होता, क्वेश्चन पे डिपेंड करता है। लक पे भी बोल सकते हैं कि क्या पता ऐसे ऑप्शन दे रखे हैं तो सारे ही कट जाए, ठीक है। ना भी दे रखे हो तो अच्छी बात है, सीधा ऑप्शन सही टिक कर दे। अब आओ देखो, इसने बोला है चार संख्याएं हैं एक दो तीन पाँच के अनुपात, ठीक है, उनके योग का दुगुना चवालीस है, यानी कि इनका योग मैं निकाल लूँ कितना है, योग कितना आ जाएगा <clears throat> पाँच तीन आठ दो दस और एक ग्यारह, ठीक है। मेरा योग आ रहा है ग्यारह, ठीक है, योग का दुगना कितना हो जाएगा बाईस, ठीक है। मेरा योग का दुगना है बाईस, उसके अकॉर्डिंग कितना दे रखा है चवालीस, बाईस से दो पे कट जाएगा, यानी कि मेरी एक यूनिट की वैल्यू दो आ गई, एक यूनिट की यानी कि एक इकाई की वैल्यू कितनी आ गई मेरी दो। निकालना क्या है मुझे, प्रत्येक संख्या के घन में से तीन घटाकर प्राप्त की गई संख्या का अनुपात निकालो। तो प्रत्येक संख्या क्या हो जाएगी, देखो यहाँ से दो है, दो की एक से मल्टीप्लाई कराऊंगी दो, दो दूनी चार, तीन दूनी छः, पाँच दूनी, ये मेरी वो संख्याएं आ गई, ठीक है। क्वेश्चन ने क्या बोला है, प्रत्येक संख्या के घन, संख्या है दो, दो का घन आठ, घन में से तीन घटाना है, तीन घटा दिया कितना आएगा मेरे पास पाँच, फर्स्ट पे पाँच, फर्स्ट पे पाँच किसके अंदर है मेरे पास, सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर डी के अंदर, यानी कि राइट आंसर तो हमारा जाएगा ऑप्शन नंबर डी। लेकिन एक बार फिर भी बाकी वैल्यूज निकाल के देख लेते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है जब हमारा एक ही ऑप्शन है जिसमें पाँच है, लेकिन मैं बता रही हूँ ताकि एक बार सारी वैल्यूज निकालनी आ जाए। मान लो ऑप्शन सेम दे रखे होते तो कैसे करते, ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है। अब देखो इसने तो सारी अलग दे रखी है, कोई भी निकाल के देख सकते हैं। <clears throat> ये देख लें, दस की क्यूब कितनी होती है, एक हज़ार, तीन घटाऊंगी तो कितना आएगा मेरे पास, नाइन नाइन सेवन। ये भी किस में है, ऑप्शन नंबर डी पे। आया समझिए कैसे करना है। तो इतना सब भी लिखने की ज़रूरत नहीं थी, मैंने जस्ट आप लोगों को समझाने के लिए, क्योंकि बहुत से लोग हैं जो तैयारी करने वाले बिगनर होते हैं, डायरेक्ट लिखूंगी उनके सिर के ऊपर से जाएगा, कुछ भी समझ नहीं आएगा। और ये भी हो सकता है कि क्लास में समझ आ जाए, खुद निकालेंगे तब बिल्कुल समझ नहीं आएगा किसकी वैल्यू क्या लेनी थी क्या नहीं, ठीक है। तो दोनों को, जो बिगनर हैं वो भी और जिन्होंने एक बार तैयारी कर रखी है, दोनों को साथ लेके चलना होता है हमें, इसलिए सारी बातें एक बार डिस्कस करनी जरूरी है। हाँ, अगर आगे इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो मैं इतना डीप में नहीं बताऊंगी, ठीक है, फिर हम डायरेक्ट करेंगे उन चीज़ों को। फर्स्ट स्किप किया था ना हमने, देखो <coughs> एक स्कूल में लड़कों और लड़कियों की संख्या लिख दूं, लड़कों को मैं बी से डिनोट कर देती हूँ, लड़कियों को जी से। तीन रेशो चार, ये तीन है, ये मुझे दे रखे हैं चार, ठीक है। इस रेशो का मतलब होता है यहाँ पे कुछ वैल्यू थी, यहाँ पे कुछ वैल्यू थी, वो कोई कॉमन वैल्यू थी इनकी जो मैंने हटा दी है, जिससे मैंने इनको भाग करा दिया। मान लो वो वैल्यू यहाँ पे दस थी, या फिर मान लो वो वैल्यू पाँच थी, तो ये यानी कि ये पंद्रह था एक्चुअल में और ये बीस था। मैं रेशो मुझे जो एग्जैक्ट वैल्यू थी ना दोनों की इतनी थी, मैंने इनको काट के, इनको काट के मुझे मैंने रेशो बना के लिख दिया। रेशो का मतलब ये होता है, ठीक है। आप देखो ये भी रेज कर देती हूँ, ओके। एक स्कूल में लड़कों लड़कियों की संख्या इतनी थी, यदि लड़कों की संख्या में दस परसेंट की वृद्धि, देखो जब भी क्वेश्चन में हमें वैल्यूज इस टाइप की हो ना, तीन चार सात आठ नौ पाँच इस टाइप की वैल्यूज हो और परसेंटेज का क्वेश्चन हो, ठीक है, तो मैं यहाँ पे एक जीरो लगा लूँगी, यहाँ पे मैं एक जीरो लगा लूँगी, यानी कि ये संख्या मेरे पास तीन चार की बजाय मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ तीस और चालीस। ये दोनों वैल्यूज मेरे पास कितनी है, तीस और चालीस है। क्यों मानी है मैम आपने ऐसे? देखो मैं एक तो निकालूँ यहाँ पे तीन का दस परसेंट, कितनी वैल्यू में आएगी मेरे पास यहाँ पे जीरो पॉइंट तीन, तो यहाँ पे मैं जीरो पॉइंट तीन से क्वेश्चन लगाऊंगी, बहुत दिक्कत आएगी सॉल्व करने में। एक मैं इसको निकाल दूँ सीधा, तीस का कितना दस परसेंट निकाल रहे ना, कितना आ जाएगा तीन, तो तीन से आंसर को सॉल्व करने में, क्वेश्चन को सॉल्व करने में दिक्कत आएगी या जीरो पॉइंट तीन से सॉल्व करने में दिक्कत आएगी, है ना, इसलिए इजीली सॉल्व हो जाता है तीन से, इसलिए मैं यहाँ पे जीरो लगा ली। क्या कोई क्वेश्चन में दिक्कत आएगी अगर जीरो लगा ली तो? ऐसे कैसे अपनी मर्जी से कुछ भी लगा सकते हैं, हमारे घर का राज थोड़ी है कि जीरो का मन किया जीरो उतार ली, कुछ और मन किया कुछ और उतार लिया। देखो रेशियो गिवन था मुझे तीन और चार, मैंने उतार लिया ये, ठीक है। अगर मैं जीरो से जीरो कैंसिल करती हूँ तो रेशियो तो मेरे पास तीन और चार बचेगा। यहाँ पे भी पहले भी रेशियो कितना था तीन और चार, अभी भी रेशियो कितना है तीन और चार, तो इस वजह से मैं यहाँ पे जीरो उतार सकती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि मेरा अब रेशियो कितना आ गया तीस और चालीस। आगे क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रखा है। अब आगे क्या बोल रखा है इसने, लड़कों की संख्या में दस परसेंट की वृद्धि। देखो परसेंट दस परसेंट की वृद्धि हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं, कैसे निकालते हैं एक बार सुन लो, उसके बाद आगे नहीं बताया करूंगी, अपना खुद से करना पड़ेगा, ध्यान से सुनना। कोई भी वैल्यू हो, जैसे यहाँ पे तीस है, ये अपने आप में पूरा सौ है, कोई भी वैल्यू है वो अपने आप में पूरी सौ परसेंट है, ठीक है। कैसे सौ परसेंट है, जैसे देखो मार्क्स आते हैं हमारे, ठीक है, कभी मेरे 500 में से मार्क्स आए हैं, टोटल मार्क्स मेरे 500 हैं, 500 में से मुझे मान लो 400 400 नंबर मिले हैं, ओके। तो मैं ये बोलती हूँ ना, वहाँ पे 100 परसेंट पाँच सौ को लेके चलते हैं। मैं मान लो मेरे बोल रही हूँ अस्सी परसेंट मार्क्स आए हैं, तो ये बताती हूँ मैं अस्सी परसेंट है सौ में से, ये बोलते हैं हम लोग? बिल्कुल नहीं बोलते। क्यों? क्योंकि ये ऑब्वियस होती है ये बात, सामने वाले को पता होती है कि अगर मेरे अस्सी परसेंट है तो वो सौ में से हैं। अगर मैं बोलूँ मेरे पचानवे परसेंट आए हैं तो कितने में से आए हैं, वो सौ परसेंट में से आए हैं। तो कोई भी चीज़ है वो अपने आप में पूरी सौ परसेंट होती है, ठीक है। जैसे मैं बोल दूँ मैं शायद से कल नहीं आऊँगी, मेरी आने की पॉसिबिलिटी कल फिफ्टी फिफ्टी है, फिफ्टी फिफ्टी मतलब फिफ्टी परसेंट में आ सकती हूँ, फिफ्टी परसेंट में नहीं आ सकती। टोटल कितना हो गया, सौ परसेंट। तो यहाँ से भी प्रूव होता है कि कोई भी चीज़ होती है वो अपने आप में पूरी पूरी यानी कि सौ परसेंट होती है, ठीक है। अब देखो कोई भी वैल्यू है वो अपने आप में पूरी सौ परसेंट, ठीक है, हमें उसका दस परसेंट निकालना है। तो यहाँ से भी दिमाग में एक जीरो गई, यहाँ से भी गई, दस परसेंट कितना हो गया, तीन, ठीक है। अब देखो हमें निकालना है तीस का दस परसेंट, सोचो तीस सौ परसेंट है, ठीक है, एक जीरो तीन की गई, वहाँ से एक जीरो गई, वहाँ दस बच गया, यहाँ तीन बच गया, यानी कि तीन की वृद्धि हुई, ये बन गया तैंतीस। अब यहाँ दे रखा है चालीस, और चालीस में कितने की वृद्धि हो दे रखे हमें, पंद्रह परसेंट की वृद्धि। सेम एज इट इज इसको सोचो कैसे, चालीस जो है वो अपने आप में कितना है, पूरा सौ परसेंट है, ठीक है। अब देखो एक जीरो गई, एक जीरो गई, तो दस परसेंट तो मेरे पास कितना आ गया, चार। दस परसेंट की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई, चार, लेकिन लेना तो मैम पंद्रह है यहाँ पे, दस प्लस पाँच, दस परसेंट की वैल्यू तो आ गई चार, पाँच कैसे निकालूं इसको, बटे दो, तभी तो पाँच आएगा, यहाँ पे भी बटे दो तो आ गया दो, यानी कि पाँच परसेंट की वैल्यू आ गई दो। टोटल यहाँ से पंद्रह, टोटल यहाँ से छः, यानी कि मेरी वृद्धि कितनी हुई है, छः की वृद्धि हुई है। यहाँ आ जाओ, चालीस में छः की वृद्धि यानी कि ये बन गया छियालीस। कट रहा है ये आपस में? बिल्कुल नहीं कट रहा, नहीं कट रहा तो यही आंसर आ गया, कट जाता तो मैं इसको और काट देती। कौन से ऑप्शन पे है, तैंतीस बटा छियालीस मुझे दे रखा है, ऑप्शन नंबर सी। तो राइट आंसर रहेगा हमारे पास इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, सेकंड हो चुका था, थर्ड हो चुका था, फोर्थ। देखो यहाँ पे काम आएगा जो मैंने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का बताया था ना स्टार्टिंग में, उस वाले से स्टार्ट करते हैं इसको। दो व्यक्तियों की मासिक आय, व्यक्ति कुछ भी मान लो, मैंने मान लिया ए व्यक्ति है और बी, ठीक है, दोनों की मासिक आय, आय कितनी दे रखी है दोनों की, देखो क्या हो गया ब्रश के, ओके, आय कितनी दे रखी है, चार रेशो पाँच। उसके बाद मुझे गिवन है उनका व्यय है, व्यय कितना दे रखा है मुझे, सात रेशो। ओके, प्रत्येक व्यक्ति पचास रुपये प्रति माह बचाता है, इसकी बचत भी कितनी है, ए की पचास, यहाँ से बी की बचत भी कितनी है, पचास। ठीक है, मैंने बताया था स्टार्टिंग में क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कैसे लगाते हैं, इन दोनों की गुना कराओ, नौ पाँचे पैंतालीस, चार सौ पचास माइनस इन दोनों की मल्टीप्लाई सात पाँचे पैंतीस, तीन सौ पचास बराबर है किसके, इन दोनों की नौ पाँचे पैंतालीस माइनस इन दोनों की सात पाँचे पैंतीस। ठीक है, यहाँ से वैल्यू आती है मेरे पास सौ, वहाँ से बचेगी दस, यानी कि एक यूनिट का मान आ गया मेरे पास दस। एक यूनिट का मान कितना आ गया, दस। अब जो वैल्यू पूछ रखी है ना उसकी दस से गुना करा दो। क्या पूछ रखा है, तो उसकी आ, मासिक आय कितनी है, किसकी, दोनों की। ओके, तो उनकी है, सॉरी सॉरी मुझे लगा उसकी दे रखा है, तो उनकी मासिक आय कितनी है, आय ये थी ना, लगा दो आय के साथ, पहले वाले की यानी कि ए की कितनी है, चार था, क्या गलती कर दी, देखो आय दे रखी थी चार और पाँच, उनका व्यय है सात और नौ, पचास पचास, नौ पाँच पैंतालीस, चार सौ पचास, सात पाँच पैंतीस, तीन सौ पचास। ठीक है, यहाँ पे सौ बचता है, नौ पाँच पैंतालीस, सात पाँच पैंतीस, एक की वैल्यू दस। ऑप्शन गलत है या हमने कोई गलती कर दी, देखो एक बार, देखो एक बार कुछ गलत तो नहीं उतार लिया। ए रेशो भी चार और पाँच दे रखा है, उनका व्यय है सात और नौ, बचत है पचास पचास की, सात पाँचे इनकी कराए, नौ पाँचे पैंतालीस, सात पाँचे पैंतीस, पचास पचास ही दे रखा है, सात और नौ सही है यहाँ से तो सात पाँचे पैंतीस, नौ पाँचे पैंतालीस, सात नौ चौक ओ छत्तीस, ओके ओके, यहाँ पे छत्तीस बचेगा हमारे, छत्तीस में यहाँ पे आएगी दस नहीं एक, यहाँ पे आएगा एक, यानी कि मुझे एक यूनिट का मान, एक डिजिट की वैल्यू कितनी दे रखी है, एक यूनिट एक इकाई सौ के बराबर है। ठीक है, यहाँ पे सौ की गुना कराऊंगी तो यहाँ वैल्यू आ गई चार सौ, यहाँ पे कराऊंगी तो मेरे पास आ गई यहाँ पे वैल्यू पाँच सौ। उनकी कितनी कितनी है, चार सौ और पाँच सौ, ऑप्शन नंबर बी पे दे रखा है। ठीक है, क्वेश्चन हो गया ख़त्म। ठीक है, एक बार आ, बता देती हूँ मैं। देखो, अगर क्वेश्चन की डिमांड होती यहाँ पे उनकी मासिक आय का योग कितना है, उसने उनका जोड़ पूछ रखा होता तो क्या करते, दोनों को जोड़ दो आय को, पाँच और चार नौ, नौ की सौ से करते नौ सौ आंसर आ जाता। ठीक है, दोनों की इनका आ, अंतर पूछ रखा होता, डिफरेंस पूछ रखा होता आय का, तो दोनों का डिफरेंस कितने का है, एक का, एक यूनिट की वैल्यू है सौ, तो कितना आ जाता है यहाँ पे सौ आंसर आ जाता।
ठीक है, सेम ऐसे अगर वैसे कुछ पूछ रखा होता तो इनके साथ मल्टीप्लाई करा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the mean proportion between this and this. Starting में बताई थी ना सात टर्म्स में, आई थिंक दूसरी चीज़ यही लिखवाई थी, मीन प्रपोर्शन कैसे निकालते, पहली चीज़ थी इनफैक्ट। क्या फॉर्मूला बताया था वहां से मीन प्रपोर्शन निकालने का, under the root A B, under the root A B. अब देखो आ, ये मेरा हो गया ए और ये है बी, लगा दो इसको अंडर द रूट। ए की वैल्यू कितनी है जीरो पॉइंट जीरो चार, चार बटे सौ, इसको पूरे पे रूट कर लो, पूरे पे रूट है ना, गुना बी, बी की वैल्यू कितनी है छत्तीस बटे सौ। देखो छत्तीस बटे सौ, चार को रूट से बाहर लाऊंगी दो, छत्तीस को रूट से बाहर लाऊंगी छः। अंदर जितनी जीरो होती हैं, अंदर इन द सेंस रूट के अंदर जितनी जीरो है बाहर आके उसकी आधी हो जाती हैं। अंदर अगर मुझे रूट के अंदर दस जीरो है तो वो बाहर आके पाँच हो जाएंगी। अंदर कितनी जीरो है चार, बाहर आके होगी दो, छः दूनी बारह बटे सौ, यानी कि मुझे दो के बाद पॉइंट लगाना है zero point one two, zero point one two option number D पे दे रखा है, तो राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, स्टार्टिंग है, पहली स्लाइड है इन क्वेश्चंस की, इसलिए इतना अच्छे से बता रही हूँ, यानी कि इतना पूरा लिख लिख के बता रही हूँ, अदरवाइज डायरेक्ट करेंगे, जैसे ही फॉर्मूला दिखा मल्टीप्लाई कराए और आंसर निकला। एक एक स्टेप ऐसे नहीं लिखूंगी, अभी स्टार्टिंग है इसलिए एक बार बता रही हूँ। नेक्स्ट देखो, सबसे छोटा अनुपात कौन सा है? सबसे छोटा अनुपात निकालना है, सबसे बड़ा भी पूछ सकता है, छोटा भी पूछ सकता है। आ जाओ देखो, यहाँ से मैं लिख सकती हूँ forty one by nine two, पहली वैल्यू, इसको तो लिख लेते हैं हम लोग, यहीं पे लिख देती हूँ forty one by nine two पहली वैल्यू। दूसरी मुझे क्या गिवन है यहाँ से तैंतीस बटे इकतालीस। तीसरी वैल्यू क्या है मेरी बयालीस बटे फोर नाइन। चौथी वैल्यू क्या है मेरी पैंतीस बटे। मैम आपने ऐसे बटे में क्यों लिख दिया, हमें तो ये वैल्यू किस में दे रखी है, इसमें रेशो के अंदर दे रखी है। मैंने बताया था ना स्टार्टिंग में रेशो का मतलब ये होता है, जैसे तीन रेशो पाँच है तो मैं इस चीज़ को तीन बटे पाँच भी तो लिख सकती हूँ ना। अब देखो ये नंबर सिस्टम में नहीं आते थे इस टाइप के क्वेश्चंस, फ्रैक्शन ही तो दे रखा है इनडायरेक्टली, इस फ्रैक्शन में बताना है कौन सी वैल्यू सबसे बड़ी है। ठीक है, फ्रैक्शन ही तो दे रखा है, दो मेथड बताए थे मैंने नंबर सिस्टम में, याद करो, नीचे वालों का एलसीएम ले लो, सबसे मल्टीप्लाई कराओ और फिर आंसर आएगा। इतनी बड़ी बड़ी वैल्यूज है बानवे, इकतालीस, फोर्टी नाइन, फोर्टी सेवन, जो चीज़ पॉसिबल नहीं है। ठीक है, सबका एलसीएम लेंगे, फिर उनकी मल्टीप्लाई कराएंगे, फिर बची हुई चीज़ों की मल्टीप्लाई कराएंगे, फिर हम उसमें से चूज़ करेंगे। तो वो मेथड हम यहाँ पे अवॉइड करते हुए इसको पॉइंट में ही कर लेते हैं डायरेक्टली। ठीक है, यहाँ से हम इसको डायरेक्टली पॉइंट में सॉल्व कर सकती हूँ मैं यहाँ से। पहले तो देखो सारी वैल्यू जीरो में ही आएंगी, सारी की सारी वैल्यू यहाँ से जीरो में आएंगी क्योंकि ऊपर छोटा दे रखा है, नीचे वैल्यू मुझे बड़ी दे रखी है। ठीक है, पहली वैल्यू है मेरी इकतालीस बटे नौ दो, कितना आ जाएगा मेरे यहाँ से जीरो पॉइंट चार।
जीरो आ गई ना यहाँ पे, जीरो पॉइंट चार चार, ठीक है। पहली वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास यहाँ से, जीरो पॉइंट चार चार। दूसरी कितनी आती है मेरी यहाँ से, जीरो पॉइंट कितने पे जाएगा, आठ एक आठ, आठ चौक बत्तीस, आठ पे, ठीक है, जीरो पॉइंट आठ। तीसरी कितनी आती है यहाँ से, forty two by forty nine, इसको करूँगी तो जीरो पॉइंट चार सौ बीस हो जाएगा ना, आठ नहीं बेहतर, ठीक है, जीरो पॉइंट आठ और फिर आगे भी करना पड़ेगा आठ दो चार छः पाँच, जीरो पॉइंट आठ पाँच, ये मेरी किसकी आ रही है, सी की वैल्यू। डी को करके देखो, जीरो पॉइंट तीन सौ पचास, सात और फिर यहाँ से चार, जीरो पॉइंट सात चार। ये चारों की चारों वैल्यू मैंने निकाल ली। क्या पूछ रखा है, छोटा तो छोटा बता दो, बड़ा पूछ रखा है तो बड़ा बता दो। पूछ रखा है मुझे सबसे छोटा, जीरो पॉइंट चार आठ आठ सबसे छोटा ना, तो जीरो पॉइंट चार ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इकतालीस बटे बानवे मेरी यहाँ पे सबसे स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन है। नेक्स्ट देखते हैं, एक्स वाई जेड डब्ल्यू चतुर्थ अनुपात में है, फोर्थ प्रपोर्शन के अंदर है, तो इन इनकी वैल्यू दे रखी है, जेड का मान निकालना है। देखो फोर्थ प्रपोर्शन है, इसका मतलब एक्स बटे वाई जो है वो मेरा बराबर है एक्स वाई जेड बटे डब्ल्यू के, ठीक है। फोर्थ प्रपोर्शन का मतलब ए बटे बी जो है वो बराबर है सी बटे D. A B C D में नॉर्मली बोल रही हूँ क्वेश्चन के अकॉर्डिंग एक्स बटे वाई जो है वो बराबर है जेड बटे डब्ल्यू के। अब देखो एक्स की जगह वैल्यू पुट कर दो, कितनी दे रखी है तीन, बटे में वाई, वाई की जगह कर दो तेरह, ठीक है, बटे में जेड कितना है मेरे पास, जेड का मान ज्ञात कीजिए, जेड रखो, और डब्ल्यू की वैल्यू कितनी है थर्टी नाइन। क्रॉस मल्टीप्लाई करा लो, सीधा काट पीट के निकाल लो, सीधा काट दूं, तेरह तिया उनतालीस, तीन ऊपर जाएगा, जेड की वैल्यू कितनी आ गई नौ दे रखी है मुझे ऑप्शन नंबर डी पे। राइट आंसर रहेगा हमारे पास option number D. Next question पे आते हैं। देखो रवि और शिव की मासिक आय इतनी है, R for Ravi and S for Shiv, ठीक है। इनकी आय कितनी दे रखी है मुझे, वन रेशो टू। उसके बाद क्या दे रखी है, और उनके मासिक व्यय, व्यय भी उतार लूं, कितना दे रखा है मुझे व्यय, वन रेशो थ्री इतने में दे रखी है। यदि प्रत्येक प्रति माह चार हजार की बचत करता है, इनकी बचत लिख दूं, इसकी मैं लिख देती हूँ फोर के, इसकी भी फोर, ठीक है, इसकी बचत भी चार हजार, इसकी बचत भी चार हजार। अब देखो क्रॉस मल्टीप्लाई लगा दें, कैसे सिखाया था मैंने, इन दोनों की चार तिया बारह हजार माइनस चार एकम चार, यहाँ से कितनी वैल्यू बचेगी, तीन एकम तीन माइनस दो एकम दो, लिख देती हूँ मैं, तीन एकम तीन माइनस दो, यहाँ से एक की वैल्यू मेरी कितनी आ गई आठ हज़ार, एक की वैल्यू कितनी आ गई, यानी कि एक यूनिट की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई आठ हज़ार। निकालनी किसकी है, देखो शिव की मासिक आय, शिव की मासिक आय यानी कि दो यूनिट का मान निकालना है। एक यूनिट का मान मेरे पास आठ हज़ार है तो दो यूनिट का मान कितना आ जाएगा मैम, आपके पास आ जाएगा सोलह हज़ार। सोलह हज़ार मुझे गिवन है ऑप्शन नंबर ए पे। तो क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर क्या होता है हमारे पास यहाँ से, ऑप्शन नंबर ए।
अभी अगले क्वेश्चन पे ना जाते हुए मैं इसी क्वेश्चन को एक दूसरे मेथड से और बता देती हूँ। ये तो था हमारा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन जो दो, दोनों जगह काम आएगा। दोनों जगह मतलब यहाँ वैल्यू अगर चार हज़ार चार हज़ार सेम दे रखी है तो भी क्रॉस लगा सकती हूँ। अगर यहाँ वैल्यू अलग अलग होती, अलग अलग इन the in the sense यहाँ पे मुझे दो हज़ार दे रखा होता, यहाँ मान लो चार हज़ार दे रखा होता, तो मैं यहाँ पे भी सेम क्रॉस मल्टीप्लाई लगा के सॉल्व कर सकती हूँ। एक मेथड और बता दे रही हूँ, वो और देखो अगली स्लाइड पे करा दूँ, एक मिनट इसका कलर चेंज कर लेते हैं, ब्लू ही है ना हमारी स्लाइड का। ओके देखो आ, क्या है, आर और आई है वन रेशो टू, आर था और एस था, वन रेशो टू में है इनकी आय, और इनकी व्यय कितनी दे रखी है मुझे, व्यय दे रखी थी एक रेशो तीन, एक रेशो तीन, और इनकी बचत कितनी है चार हज़ार, बचत कितनी है इनकी फोर थाउजेंड, बचत दे रखी है चार हज़ार। ठीक है, अब देखो मान लो वो एक रुपया कमाता है, ठीक है, आर एक रुपया कमाता है, एक का ही व्यय कर देता है तो उसकी बचत तो जीरो आएगी, और उसने बोल रखा है बचत है चार हज़ार। ठीक है, पहली बात तो इससे ही पता चल रहा है कि रेशियो ठीक नहीं है, इसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ है, हमें रेशियो को चेंज करना पड़ेगा। दूसरी बात देखो, इसने बोल रखा है यहाँ पे वैल्यू सेम होनी चाहिए, सेम मतलब देखो दो से तीन गई हूँ तो कितना हुआ है प्लस वन, यहाँ पे मैं एक से एक गई हूँ तो क्या हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ, ना प्लस हुआ ना माइनस हुआ। जबकि कंडीशन ये बोलती है, रूल हमें ये बोलता है कि दोनों वैल्यू सेम होनी चाहिए, यहाँ पे प्लस वन है तो यहाँ पे भी प्लस वन, यहाँ प्लस टू हो रहा है रेशियो में तो वहाँ पे भी प्लस टू है। ठीक है, रूल हमें ये बोलता है। तो वो चीज़ हम कैसे बनाएं, उसके लिए हमें रेशियो को थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। चेंज ऐसे कैसे कर दें हम, हमारी मर्जी थोड़ी है जहाँ मन किया जिससे मल्टीप्लाई कुछ भी करा दें, ऐसा नहीं होता, रूल के अकॉर्डिंग करना पड़ता है। अब यहाँ देखो क्या करना पड़ेगा हमें, देखो यहाँ पे इनका डिफरेंस कितना है एक का, तो यहाँ एक की गुना यहाँ करा, इनका डिफरेंस कितना दे रखा है मुझे दो का, दो की गुना में यहाँ करा। यहाँ पे मेरे पास अब रेशियो क्या बनेगा, देखो दो एकम दो और दो दूनी चार, यहाँ क्या बनेगा वन रेशियो थ्री। अब मुझे ये वाला रेशियो नहीं चाहिए, अब एक्चुअली रेशियो हमारे पास ये आ गया, जो मैंने कंडीशंस बताई थी ना दो, वो दोनों देखो यहाँ फुलफिल हो रही हैं। चार से तीन गई, चार से तीन गई प्लस एक, गलती की है क्या कुछ, ओके ओके, यहाँ पे भी कितने का डिफरेंस आ रहा है एक का, और यहाँ पे भी हमें कितने का डिफरेंस मिल रहा है एक का, यानी कि यहाँ जो हमने वैल्यू ली है वो बिल्कुल ठीक है। अब हमारा जो रेशियो है वो बिल्कुल ठीक है। देखो यहाँ पे भी दो में से एक गया कितना बचेगा एक, यहाँ से भी चार में से तीन गया कितना बचेगा एक, है ना। ये आय है। अगर कोई इंसान दो रुपए कमाता है, एक खर्च करता है, तो बचत कितनी है उसकी एक रुपए की। ठीक है, यहाँ पे भी चार कमा रहा है, तीन खर्च कर रहा है, तो बचत कितनी है, एक। यहाँ हमारा बचत का रेशियो वन रेशियो वन आ गया। और क्वेश्चन ने भी ये बोल रखा था दोनों की बचत चार हज़ार चार हज़ार है, इसकी बचत भी चार हज़ार है, रेशियो दूसरे की बचत भी चार हज़ार है, यानी कि वन रेशियो वन है। मैंने जो बचत थी और मेरा जो रेशियो है मैंने सेम बना दिया, ठीक है। इतनी बात आई समझ। अब देखो, अब तो कुछ भी नहीं करना। कितनी वैल्यू आई है, एक, एक यूनिट का मान कितना दे रखा है मुझे, चार हज़ार। निकालनी क्या थी, इसकी आई निकाली थी ना, चार की एक यूनिट का मान चार हज़ार है, चार यूनिट का कितना हो जाएगा, सोलह हज़ार। पीछे वाले क्वेश्चन उससे पीछे वाले मेथड से भी हमारा सोलह हज़ार आ रहा था, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आ रहा था, और इस वाले मेथड से भी क्या आ रहा है हमारा सोलह हज़ार। दोनों मेथड हैं आपके पास, आपकी मर्जी है, आपको जो अच्छा लगता हो, जिससे आपके क्वेश्चंस जल्दी सॉल्व होते हो, आप वो मेथड लगा सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। एक बल्ले और गेंद की कीमत इतनी है, बल्ले की कीमत गेंद की कीमत से इतनी अधिक है, गेंद की कीमत ज्ञात करो। अगर हम इस क्वेश्चन को डायरेक्टली करें, देखो डिफरेंस कितने का है, चार का, चार की वैल्यू दे रखी है इतनी, चार आठे बत्तीस, चार नीम छत्तीस, चार पाँच पचानवे। किसकी वैल्यू पूछ रखी है, बंद गेंद की, गेंद की कितनी है पाँच, पाँच पाँच पैंतालीस, चार नौ पाँच पैंतालीस और चार forty nine, four nine five, option number four eight five आएगा ना, पाँच पाँच पैंतालीस, चार पाँच नीम पैंतालीस, ऑप्शन गलत है क्या, नौ में से पाँच गए चार, चार आठे बत्तीस, चार नीम छत्तीस, चार पाँच बीस। किसकी पूछ रखी है हमसे, गेंद की, गेंद दूसरे नंबर पे है ना, पाँच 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 पच्चीस, दो पाँच नीम पैंतालीस, छियालीस सैंतालीस, चार सौ पिचहत्तर। डायरेक्ट हम निकाले तो सीधा आंसर आ सकता है हमारे पास चार सौ पिचहत्तर, ठीक है। एक बार इसको एक्सप्लेन कर देती हूँ कैसे निकालें। देखो वैल्यू क्या क्या है मेरे पास, मैं बल्ले को लिख देती हूँ, बल्ले को लिख देती हूँ मैं बैट, और बॉल को लिख देती हूँ मैं बॉल, ठीक है। कितना रेशियो है, नाइन रेशियो फाइव दे रखा है। बल्ले की कीमत गेंद की कीमत से इतना अधिक है, कितनी अधिक है, चार सौ अस्सी। हमारे अकॉर्डिंग कितनी अधिक है, बल्ले की कीमत जो है वो बॉल की कीमत से कितना अधिक है, चार। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितनी अधिक है, तीन सौ अस्सी। काट दूं, एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, नाइन्टी फाइव, पिचानवे। एक यूनिट का मान कितना आ गया मेरे पास, पिचानवे। निकालना क्या है मुझे, गेंद की कीमत, गेंद की कीमत यानी कि पाँच। जब मैं पिचानवे की पाँच से गुना कराऊंगी तो मेरे पास आएगा चार सौ पिचहत्तर, ठीक है। बाय ऑप्शन इसके हो डायरेक्टली भी कर सकते हैं, एक बार स्टार्टिंग में ऐसे कर लो, आगे ना फिर तो अपने आप मतलब ये उतारने कुछ भी नहीं उतारना आपको, क्वेश्चन के अंदर ही काट पीट के कर लोगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर दस। ए बी सी के वेतन का अनुपात ये है, ए और बी के वेतन को मिलाकर इतने रुपए हैं, ए और सी का वेतन कितने प्रतिशत अधिक है। ध्यान से देखो, सबसे पहले उतार लूँ जो जो वैल्यूज मुझे गिवन है, क्या क्या गिवन है, ए क्या क्या वैल्यू मुझे गिवन है, ए बी सी।
क्या दे रखा है, तीन बटे दो रेशो छः बटे पाँच रेशो चार बटे तीन, ये सारी वैल्यूज़ मुझे गिवन है, ठीक है। अब देखो मैंने स्टार्टिंग में भी बताया होगा, मैं एक बार फिर से बता देती हूँ। जब भी हमें वैल्यू फ्रैक्शन में हो और मुझे उसको पूरा एक नंबर बनाना है, कंप्लीट नंबर बनाना है, तो नीचे हमें इन सब की ऐसी मल्टी ऐसी डिजिट से मल्टीप्लाई करानी पड़ेगी जो डिजिट इन सब के डिनोमिनेटर को, इन सब के नीचे वाले को आ, क्या बोलते हैं, अंश और हर, जो हर को पूरी तरह से काट दे, ठीक है। तो वो वैल्यू कैसे निकालते हैं, अब सोचेंगे थोड़ी इतना बड़ा नंबर सिस्टम है, सब मैं सोच के बैठूंगी पहले दो दो से नहीं कटेगा, तीन तीन से नहीं कटेगा, नहीं, वो वैल्यू होती है हमारा एलसीएम। तो नीचे वाले का एलसीएम कितना आ जाएगा, तीन दूनी छः, छः पाँच तीस, यानी कि वो वैल्यू है हमारी तीस, वो वैल्यू है हमारी तीस। ये कितने पे कटेगा, पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, ये पे जाएगा पाँच छः के छः छः छत्तीस, और ये जाएगा दस चार ढाई, यानी कि हमारे पास ए बी सी की वैल्यू ये आ गई। ये जो मेथड अभी बताया है ये रामबाण है। किसका रामबाण है? जब हमें वैल्यू फ्रैक्शन में हो तो फ्रैक्शन से वैल्यूज़ को हमें पूरी वैल्यू बनाने के लिए हमें ये वाला मेथड लगाना पड़ेगा। इसमें नहीं कह रही मैं जरूरी कि रेशियो एंड इसमें ही है, ये हर टॉपिक में मिलेगा आपको, हर टॉपिक में आपको ऐसे फ्रैक्शन में वैल्यू मिलेंगी। फ्रैक्शन में वैल्यूज़ को मान लो अब मैं इनको माइनस करना पड़ेगा, जोड़ करना पड़ेगा, दिक्कत आएगी, तो उस दिक्कत को अवॉइड करने के लिए हम इनको कंप्लीट वैल्यू बनाएंगे। पहला स्टेप कंप्लीट वैल्यू बन गया, अब तो ये नॉर्मल क्वेश्चन हो गया, इसको कर लो सॉल्व जैसे बोल रखा है। अब देखो यानी कि एक्चुअल क्वेश्चन तो हमारा अब यहाँ से है, कितना रेशियो है एबीसी का, ये वैल्यू दे रखी है, ओके। इनका अनुपात है ए और बी का वेतन मिलाकर इतना है, ए और सी के वेतन, ए का वेतन सी के वेतन से कितना अधिक है, ए का वेतन सी के वेतन से कितना अधिक है, पाँच, किसके वेतन से, सी के से, गुना सौ, जीरो से जीरो, दो दूनी दो पाँच, पच्चीस बटे दो साढ़े बारह, पच्चीस बटे दो बारह पॉइंट पाँच परसेंट, बारह पॉइंट पाँच परसेंट, ठीक है। देखो इसमें हमें ये वाली वैल्यू जो थी ना सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए दे रखी थी, इस वैल्यू का पूरे क्वेश्चन के अंदर कहीं पे कोई यूज़ नहीं हुआ मेरे अकॉर्डिंग तो, मेरे अकॉर्डिंग तो इस वैल्यू का क्वेश्चन में कहीं यूज़ नहीं हुआ, ठीक है। ये कैसे निकाला एक बार उसको सुन लो। हमें पूछ रखा है ए की वैल्यू सी से कितनी अधिक है, वैसे तो हमें पता है पाँच अधिक है, लेकिन इसने पूछा परसेंटेज में कितने अधिक है। हमसे कोई मार्क्स पूछता है कि मेरे पाँच सौ में से मान लो मेरे तीन सौ पिचहत्तर नंबर आए, तो एक तो मैं बताऊं कि मेरे पाँच सौ में से तीन सौ पिचहत्तर नंबर आए, एक मैं उस चीज़ को परसेंटेज में बताऊं कि मेरे मान लो सत्तर परसेंट बने हैं, ठीक है। तो दोनों चीज़ में फ़र्क है, एक पूछती हूँ परसेंटेज कितना है और दूसरी वैल्यू है मार्क्स कितने हैं, दोनों चीज़ों में बहुत फ़र्क है। तो इसने परसेंटेज पूछ रखी है। देखो ए सी से कितना अधिक है, पाँच अधिक है, ठीक है।
नीचे बटे में वो वैल्यू लेनी है जिसके साथ से वर्ड मिल जाए। सी से कितना अधिक है, तो से किसके साथ है, सी के साथ। कंपैरिजन किससे करना है, सी से। तो जिससे कंपैरिजन करना है, यानी कि जिस वर्ड के साथ हमें से वर्ड मिल जाए उससे भाग करना है। वो वैल्यू है चालीस गुना में सौ, सौ ले रहे हैं परसेंट के नाम का, काट दो आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसमें बीच वाली लाइन का कोई मतलब नहीं था। अगर फिर भी आपको बीच वाली लाइन को भी उठाना है आप उठा सकते हो, सॉल्व करना है कर सकते हो। साढ़े बारह दे रखा है, मैं ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाओ ग्यारह। <clears throat> ग्यारह में क्या दे रखा है, यदि दो संख्या ए और बी का एलसीएम इतना है, उनका एचसीएफ इतना है, उनका मध्यानुपात, मध्यानुपात आते के साथ दिमाग में आ जाना चाहिए, हमें निकालना है under the root A B. Okay, देखो संख्याएं का, संख्याओं का एलसीएम, संख्याओं का एलसीएम क्या होता है, दोनों संख्याएं प्राइम नंबर की फॉर्म में और गुना में एचसीएफ, गुना में उनका एचसीएफ। तो देखो यहाँ से निकाल सकती हूँ मैं, एलसीएम कितना दे रखा है यहाँ से साठ और उनका एचसीएफ कितना दे रखा है मुझसे पंद्रह। ये वाली लगा लो यहाँ पे, हमने एचसीएफ एंड एलसीएम में पढ़ा था, एलसीएम गुना HCF is equal to first digit Guna second digit. ये फर्स्ट और सेकंड डिजिट ही तो है ना मेरी ए इंटू बी, मैं इसको ए इंटू बी भी लिख देती हूँ ब्रैकेट में, दो डिजिट को ए और बी से डिनोट कर रखा है, ठीक है। एलसीएम कितना है मेरा साठ गुना एचसीएफ कितना है पंद्रह, यहाँ से मेरा क्या आएगा ए बी, ए बी की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। कितनी आ गई नौ सौ, नौ सौ मेरी वैल्यू आई है ए बी की। निकालना क्या है मैम, हमें तो मीन प्रपोर्शन निकालना है, यानी कि under the root A B. किसका रूट होता है नौ सौ तीस का, तीस दे रखा है ऑप्शन में, बिल्कुल दे रखा है ऑप्शन नंबर ए पे। ग्यारह का राइट आंसर होता है option number A. I hope आप लोगों को समझ आ रहे होंगे, फिर भी नहीं आते कोई दिक्कत होती है आप मुझे बता सकते हो। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर बारह, रीड करो एक बार क्या दे रखा है इसमें। एक पिता की आयु उसकी माता की आयु से अनुपात इतना है, उनकी आयु को दर्शाने वाली संख्याओं का गुणनफल इतना है, पाँच वर्ष बाद उनकी आयु कितनी हो जाएगी। डायरेक्ट क्वेश्चन से ही उठा लें, कैसे देखो क्या दे रखा है मुझे, उनकी गुणनफल ना, संख्याओं का गुणनफल इतना दे रखा है। मेरे अकॉर्डिंग संख्याओं का गुणनफल कितना है तीन दूनी छः, इसके अकॉर्डिंग संख्याओं का गुणनफल कितना है फोर एटी सिक्स, ठीक है। अब यहाँ से देखो छः छः आठ अड़तालीस, छः एकम छः, ये वाली वैल्यू मेरी एक्स स्क्वायर की आई है, तो यहाँ से एक यूनिट का मान कितना आ गया मेरे पास नौ, एक यूनिट का मान कितना आ गया नौ। पाँच वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात कितना होगा, अनुपात निकालना है ना। देखो ये कितनी आ गई, नौ तिया सत्ताईस, और वो कितना है आ, नौ दूनी अट्ठारह। ये है इनकी present age, present age, okay. निकालना क्या है मुझे, पाँच वर्ष बाद, यहाँ पे भी पाँच जोड़ दो, सात और पाँच बारह बत्तीस, यहाँ पे भी पाँच जोड़ दो तेईस, यानी कि उनकी पाँच वर्ष बाद कितनी आएगी, बत्तीस रेशो तेईस, बत्तीस रेशो तेईस दे रखा है मुझे ऑप्शन नंबर डी पे, यही है ना, बत्तीस रेशो तेईस, ठीक है। उतारना है पहले, फिर काटना है, पीटना है, आप ऐसे कर सकते हो। ये कहाँ से आया एक बार सुन लो, ये वाली वैल्यू मैंने यहाँ पे नौ क्यों ली, सुनो। मेरे पास वैल्यूज क्या दे रखी हैं, तीन रेशो दो। वैल्यूज क्या दे रखी है मेरे पास, फादर को एफ से, मदर को एम से, तीन रेशो दो। इसकी वैल्यू भी कितनी है तीन एक्स, इसकी वैल्यू भी कितनी है दो एक्स, ठीक है। दोनों की गुणनफल तीन दूनी छः एक्स का स्क्वायर, वैल्यू कितनी गिवन है फोर एट सिक्स। एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी है मेरे पास इतनी, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी नौ। यहाँ से मेरे पास ये नौ आया है, कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैंने एक बार एक्सप्लेन करके, ठीक है। अगर हमें यहाँ पे जोड़ दे रखा है यानी कि योग निकालना है या फिर अंतर निकालना है तो डायरेक्ट हो जाएगा, लेकिन हमेशा ध्यान रखना गलती होती है यहाँ पे, जो एक बार तैयारी कर चुके हैं उनसे भी होती है, मैं ये नहीं कह रही बिगनर से ही होती है। जब यहाँ पे गुणनफल दे रखा हो तो मेरी ये स्क्वायर में वैल्यू है, इसका फिर मुझे अंडर रूट लेना पड़ेगा, ठीक है, यानी कि ये किसका स्क्वायर होता है वो वैल्यू चेक करनी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर तेरह। तेरह में क्या दे रखा है, सोलह और चालीस का तृतीय अनुपाती। तृतीय अनुपाती के लिए फॉर्मूला क्या था, बी स्क्वायर बटे ए। तृतीय अनुपाती के लिए होता है बी स्क्वायर बटे ए, और इसका मध्य अनुपाती यानी कि under the root A B, ठीक है। इसका निकाल लो, इनका क्या निकालना है, तृतीय अनुपाती निकाल लो। यहाँ से कितना आएगा, बी स्क्वायर चालीस गुना चालीस बटे में सोलह, ठीक है। चार चौके चार ढाई, चार ढाई, कितना आ गया मेरे पास यहाँ से सौ, ठीक है। यहाँ क्या निकालना है, मध्य अनुपात किसका, चालीस गुना दस, चालीस गुना दस चार सौ, चार सौ होता है बीस का। यहाँ से आ गया मेरे पास वैल्यू बीस, क्या है इन दोनों का अनुपात कितना है, यानी कि सौ रेशो बीस की वैल्यू निकालनी है, वैल्यू आएगी मेरे पास पाँच रेशो एक, पाँच रेशो एक दे रखी है, ऑप्शन नंबर ए पे दे रखी है। इस चीज़ का भी बहुत ध्यान रखना है, किस चीज़ का ध्यान रखना है, जिस फॉर्म में क्वेश्चन है उसी फॉर्म में आंसर आएगा, यानी कि मुझ पाँच रेशो एक या फिर एक रेशो पाँच आएगा, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। जो चीज़ पूछ रखी है, पहले क्या तृतीय अनुपाती, तो पहले तृतीय अनुपाती जिसका मेरी वैल्यू आई है पाँच, फिर आया है मध्य अनुपाती यानी कि मीन प्रोपोर्शन कितनी वैल्यू है एक, तो पाँच रेशो एक लिखूंगी, ना कि इस चीज़ को मैं एक रेशो पाँच।
क्वेश्चन नंबर चौदह में क्या है, देखो इन दोनों का तृतीय अनुपाती निकालना है। और कब का क्वेश्चन है, 2022 का ही क्वेश्चन है, और वो भी दिल्ली पुलिस एसआई का, दिल्ली पुलिस एसआई का 2022 का क्वेश्चन है, ठीक है। तो जो मैं बता नहीं रही थी स्टार्टिंग में, जो सात चीज़ें बताई हैं उनको तो आप बिल्कुल ही अभी के अभी याद कर लेना, बिल्कुल कल पे या बाद पे मत छोड़ना कि बाद में कर लूँगा, कल किसी का नहीं होता है, ठीक है, कल किसी का नहीं होता, उसको याद कर लेना, बहुत काम की चीज़ें हैं ये। और प्लस पॉइंट ये है कि मैंने सारे काम की चीज़ें कलेक्ट करके एक ही जगह पे आपको प्रोवाइड करा दी हैं, ठीक है। अदरवाइज होता क्या, जहाँ क्वेश्चन में आती वहीं बता देती, जहाँ क्वेश्चन में कुछ आया मैंने वहीं बता दिया, उससे डबल कन्फ्यूज़न होता है, उससे डबल कंफ्यूजन होता है। तो मैं तो आप लोगों को भी यही बोलूँगी, आप लोग पढ़ रहे हो कोई चीज़, ठीक है, जो भी चीज़ आपको नहीं लगे उसको अपनी उतार लो, जो भी चीज़ आपको अलग लगे उसको उतार लो, जो आपने पहली बार पढ़ी हो, आपने पहले ना देखा आप उसको उतार लो, ठीक है। सब चीज़ों को उत-, वहाँ पे उतारो, उसके बाद उनको कलेक्ट करके एक फॉर्मेट पे लिख लो, यानी कि एक पेज पे लिख लो, ओके। उसकी वजह से क्या होता है, कंफ्यूजन नहीं होता। अगर आप उन क्वेश्चंस को देखोगे, क्वेश्चन से पहले आपने बेसिक देख लिया तो बहुत ईजिली फिर वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो इसलिए पूरे चैप्टर के अंदर जितने भी नई चीज़ें मिली हैं, जितनी भी चीज़ें आपको नहीं मिली थी, जितनी भी चीज़ें नहीं आती थी, सबको कलेक्ट करके एक पेज पे लिख लो, बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। आ गया हो। तृतीय अनुपाती के लिए क्या बताया था, बी स्क्वायर बटे ए, बी स्क्वायर है देखो बारह बटे बारह और ए कितना है चौबीस। मैम यहाँ तो, तो यहाँ पे तो जीरो जीरो कुछ है, बताती हूँ कैसे सॉल्व करना है। दो थी ना यहाँ पे, नीचे लगा लो चार, चार होगी ना, दो जीरो इसकी और स्क्वायर है, यहाँ पे तीन है तो ऊपर चलेगी तीन जीरो, तीन जीरो से तो ये तीन कैंसिल, बचता कितना है बारह एकम बारह दूनी चौबीस, दो से बारह, बच गया मेरे पास बारह बटे दस, क्या कर दिया मैंने, बारह है ना, बारह बटे चौबीस, हाँ बारह एकम बारह दूनी चौबीस, दो से छः पे, दो से कितने पे कटेगा छः पे, ठीक है, छः बटे दस, छः बटे दस को क्या लिख सकती हूँ मैं, जीरो पॉइंट छः, कौन से ऑप्शन पे है जीरो पॉइंट छः, जीरो पॉइंट छः दे रखा है मैं ऑप्शन नंबर सी पे। मैम ऑप्शन नंबर सी पे तो जीरो पॉइंट छः जीरो जीरो दे रखा है, इसी को ही जीरो पॉइंट छः बोलते हैं। क्यों, देखो पॉइंट हटाऊंगी मैं, यहाँ पे जीरो उतरेंगी, तीन है ना तो तीन उतार लो, दो से दो कैंसिल, यानी कि इनडायरेक्टली मेरे पास छः बटे दस ही तो है, इसी को तो जीरो पॉइंट छः लिखते हैं। पॉइंट के बाद जो जीरो होती है उनको काउंट नहीं करते, पॉइंट के बाद वाली जीरोस को काउंट नहीं किया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पढ़ो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दे रखा है हमें। देखो इसमें क्या दे रखा है हमें, पहले भी कर चुके हैं ना इस टाइप का क्वेश्चन। देखो कौन सा अनुपात सबसे कम है, सबसे कम निकालना है, ठीक है, एलसीएम लेके तो पॉसिबल नहीं है, बहुत बड़ी बड़ी वैल्यूज आएंगी, सबसे कम निकालना है। ओके देखो यहाँ पे है पंद्रह बटे सत्रह बटे पाँच, तो यहाँ पे वन तीन पॉइंट करके कुछ आएगा, है ना। और बाकी सब यहाँ पे देखो, इसका मतलब हो गया तीन बटे बाईस, यानी कि ऊपर छोटा नीचे बड़ा, पॉइंट में कुछ आंसर आएगा, है ना। सब में पॉइंट में आंसर आ रहा है, सिर्फ यही एक ऐसी वैल्यू है जिसमें पॉइंट में आंसर नहीं आएगा, तीन पॉइंट कुछ करके आएगा, मतलब जीरो पॉइंट में नहीं आएगा। ये वैल्यू तो सबसे बड़ी है दिख ही रही है, तो इसको तो हटा दो, इसको तो कॉम्पिटिशन से ही बाहर कर दो, डिस्क्वालीफाइड कर दो, सी तो हो नहीं सकता। अब देखो पहली वैल्यू गिवन है तीन बटे बाईस, दूसरी वाली वैल्यू मुझे गिवन है तेईस बटा उनतीस और तीसरी वैल्यू मुझे गिवन है पाँच बटे पाँच बटे उन्नीस। इसको क्या लिख सकती हूँ मैं, उन्नीस दूनी, ठीक है। यहाँ से कितने आएगा जीरो, यहाँ से बाईस एकम बाईस, यहाँ से कितना आएगा, अगर मैं दो सौ तीस को उनतीस से करती हूँ तो यहाँ पे कितना आएगा मेरे पास, जीरो पॉइंट नौ सात तिरसठ सात पे जीरो पॉइंट सात, ठीक है। क्या बताना है, सबसे कम जीरो पॉइंट एक सबसे कम है, यानी कि मेरा राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर तीस, तीन बटे बाईस, यानी कि option number A right answer हो जाएगा, option number A. Next question देखते हैं, कुछ भी नहीं था, कर रखा है ना इस टाइप का क्वेश्चन तो हमने। इनको हमें अवरोही क्रम यानी कि डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना है, यानी कि सबसे पहले बड़ा फिर छोटा छोटा छोटा, ऐसे इनको कन्वर्ट करना है। आ जाओ, क्या क्या दे रखा है मुझे Ratio, पंद्रह बटे सात, दूसरा Ratio क्या गिवन है पाँच बटे ग्यारह, पंद्रह बटे सात, पाँच ग्यारह, इक्कीस सतहत्तर, इक्कीस बटे सतहत्तर। इसको काट लूँ, सात तिया इक्कीस, सात से ग्यारह, ओके। इसको क्या लिख सकती हूँ मैं, सात दूनी चौदह, एक सात एकम सात, इसको मैं लिख सकती हूँ जीरो पॉइंट पचास, चार पे जाएगा। इसको मैं लिख सकती हूँ ग्यारह दूनी बाईस, यानी कि ये वाली वैल्यूज आ गई मेरे पास, तीन ही है ना, सबसे बड़ा फर्स्ट नंबर, उसके बाद आता है जीरो पॉइंट चार दूसरा, और उसके बाद आएगा तीसरा। चेक कर लो, फर्स्ट पे पंद्रह बटे सात किस में है, पंद्रह बटे सात ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। सेकंड पे है पाँच बटे ग्यारह, पाँच बटे ग्यारह ऑप्शन नंबर बी हो सकता है, सी नहीं हो सकता। तो राइट आंसर रहेगा हमारे पास ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट पे आ जाओ क्वेश्चन नंबर सत्रह, इसमें क्या है, मध्यानुपाती मीन प्रपोर्शन निकालना है। मैम आप दो बार पहले भी बता चुके हो, एक बार फिर से बता देती हूँ, under the root A B formula okay, लगा दो under the root A B, क्या है सत्ताईस गुना तीन, सत्ताईस के नीचे दो जीरो, यहाँ पे आएंगी दो जीरो, ठीक है। <clears throat> सत्ताईस की तीन से करा दूँ, सत्ताईस ही है ना मध्यानुपाती, सात तिया इक्कीस, तीन दूनी छः, सात आठ, अंडर द रूट इक्यासी, इक्यासी बटे चार जीरो अंडर द रूट, इक्यासी होता है नौ का, रूट से बाहर लाएंगे जीरो, आधी हो जाएंगे, दो के बाद जीरो, दो के बाद जीरो पॉइंट जीरो नाइन, दो के बाद पॉइंट है ना, तो राइट आंसर क्या हो गया ऑप्शन नंबर ए। अब देखो क्वेश्चंस इजीली सॉल्व होते चलेंगे अपने आप ही, एक बार बता दी ना वैल्यू, वो पहले ही सारे फॉर्मूले सारे हमने पहले ही याद कर लिया, अब देखना बिल्कुल इजी इजी सॉल्व होते जाएंगे। पहली और दूसरी राशि का अनुपात इतना है, पहली राशि पैंतीस है तो दूसरी राशि क्या होगी। देखो पहली जो राशि है वो पैंतीस दे रखी है, यानी कि सात की मैं पाँच से गुना कराऊंगी तभी तो पैंतीस आएगा, सात की पाँच से गुना कराऊंगी तभी तो आएगा, तो इसकी भी मुझे पाँच से गुना करानी है, कितना आ गया आठ पाँच चालीस। ठीक है, दूसरा मेथड देखो, ये तो हो गया डायरेक्ट। <clears throat> एक देखो सात Ratio आठ दे रखा है और पैंतीस दे रखी है मुझे सात की वैल्यू, तो निकालो सात की वैल्यू है पैंतीस, एक की वैल्यू आएगी सात पंजे पैंतीस, आठ की निकालनी है तो आठ गुना पाँच, आठ पंजे चालीस, इसको ऐसे कर लो। ठीक है, तीसरा देखो वैल्यू किसकी निकालनी है मुझे आठ की, यानी कि मेरे पास वैल्यू क्या गिवन है सेवन Ratio एट, यानी कि मेरे पास यहाँ पे भी कुछ एक्स है, यहाँ पे भी कुछ एक्स है, एक्स एक्स की कुछ वैल्यू है ना। देखो अगर मैं यहाँ पे कुछ एक्स की वैल्यू आएगी, मान लो कुछ भी हमने मान ली सात आ गई, यानी कि आठ गुना सात, जो भी मेरा आंसर आएगा वो आठ का मल्टीपल होगा, हर हालत में आठ का मल्टीपल होगा। तो ऑप्शन चेक करो, आठ का मल्टीपल ये भी है, ये भी है, ये नहीं है, ये नहीं है, तो यानी कि यहाँ से दो ऑप्शन नेग्लेक्ट हो गए। अगर आ, फिर निकालना तो पड़ेगा, अगर आपकी किस्मत अच्छी है तो हो सकता है यहाँ से तीन ऑप्शंस नेग्लेक्ट हो जाएं। ठीक है, तो वो देखना पड़ेगा हमें। दो या तीन मेथड बता दिए आपका, जो मन करे जिससे आपको मन की सुख शांति प्राप्त होती हो, खुशी लग मिलती हो, उससे सॉल्व कर लो। उन्नीस में क्या दे रखा है, इनका हमें चतुर्थ अनुपाती यानी कि फोर्थ प्रोपोर्शनल निकालना है। फोर्थ प्रोपोर्शनल के लिए फॉर्मूला बताया था बीसी बटे ए, बीसी बटे ए, बीसी यानी कि ये है ए, ये है बी, ये है सी, बी और सी, बी गुना सी, सी कितना दे रखा है अड़तीस बटे में ए, ए कितना है मेरे पास उन्नीस, उन्नीस दूनी फोर्टी सिक्स, यहाँ से आ गया मेरे पास आंसर फोर्टी सिक्स दे रखा है ऑप्शन नंबर ए पे। तो उन्नीस का राइट आंसर होता है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए। अब फटाफट फटाफट लगाते चलेंगे इनको। एक समानुपात में पहला, दूसरा और चौथा पद ये दे रखा है, तीसरा पद निकालना है। देखो समानुपात क्या होता है, जैसे मेरे पास Ratio है, मेरे पास ए बी सी डी, ये जो है ना चार बिंदी जिसको बोलेंगे हम, चार डॉट, इसको बोलेंगे समानुपात। देखो इसका मतलब क्या हुआ, ए बटे बी की जो वैल्यू आएगी वो मेरी सी बटे डी की वैल्यू के बराबर आएगी। ठीक है, चलो इसका यूज़ करते हैं। पहला, दूसरा और चौथा, पहला पद क्या है पंद्रह बटे में बी यानी कि दूसरा पद कितना है पच्चीस, और तीसरा पद यानी कि सी दे नहीं रखा, चौथा पद कितना दे रखा है पिचहत्तर। ठीक है, यहाँ से सी की वैल्यू हम इजीली निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं हम लोग, यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करा के सी की वैल्यू इजीली निकल जाएगी। ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई कराओगे दिक्कत आएगी। देखो एक और छोटा सा इसमें छोटी सी ट्रिक है वो बताती हूँ। पंद्रह बटे पच्चीस बराबर आएगी किसके, सी बटे, ठीक है, यानी कि मेरे यहाँ पे पंद्रह है तो यहाँ पे भी पंद्रह आएगा, यहाँ पे पच्चीस है तो यहाँ पे भी पच्चीस है। ठीक है, यहाँ पे पंद्रह है तो मेरा यहाँ भी पंद्रह आना चाहिए, यहाँ पच्चीस है तो यहाँ भी पच्चीस आएगा। यहाँ का तो पता नहीं क्योंकि सी है। यहाँ पे कितनी वैल्यू दे रखी है इसकी, मुझे तीन से गुना करके दे रखी है।
देखो यहाँ पे मुझे 25 का तीन गुना दे रखा है, 25 तिया पिचहत्तर, तो ऊपर भी इसका तीन गुना ही तो दे रखा होगा ना, तभी तो वैल्यू बराबर है। बराबर वैल्यू कब बोलेंगे हम, जब बराबर, बराबर का मतलब इक्वल है, दोनों चीज़ें इक्वल हैं, दोनों चीज़ें समान हैं, समान तभी बोलूँगी ना जब वैल्यू इक्वल आएगी। तो यहाँ से तो 25 की वैल्यू पिचहत्तर यानी कि तीन गुना, तो ऊपर भी इसका कितना करा दो, तीन गुना करा दो, पंद्रह तिया पैंतालीस, ठीक है। इसकी जगह देखो हम इसको ऐसे भी कर सकते थे, पंद्रह बटे पच्चीस बराबर है सी बटे पिचहत्तर, काट लूँ पाँच तिया और यहाँ से आएगा पापा पच्चीस, ठीक है। यानी कि मुझे यहाँ पे <clears throat> यार दोबारा लिखती हूँ, पंद्रह बटे पच्चीस और यहाँ से वैल्यू है मेरी सी बटे पिचहत्तर, पाँच तिया पाँच पाँच पे, ठीक है। फिर बस ये वाली वैल्यूज दे रखी हैं। अब यहाँ पे मैं किस वैल्यू से इसको काटूं कि यहाँ पे पाँच आ जाए, यानी कि पंद्रह से काटना है, पंद्रह पाँच पिचहत्तर, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा पंद्रह तिया पैंतालीस, ठीक है। तो इस वाले मेथड से भी कर सकते हैं, ऊपर वाले से भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, किसी से कर लो, पहले वाले से भी कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर इक्कीस। इक्कीस में क्या दे रखा है, एक्स की वैल्यू है और ये सारे कितने हैं समान, फोर्थ प्रोपोर्शनल दे रखा है इनका, ठीक है। वैल्यू किसकी, अच्छा इसकी फोर्थ प्रोपोर्शनल निकालना है। एक्स की वैल्यू चार है, जहाँ पे भी एक्स है चार पुट कर दो, चार चौक सोलह और तीन उन्नीस, पहली वैल्यू आ गई, सात चौक अट्ठाईस और दो तीस, दूसरी वैल्यू आ गई, नौ चौक छत्तीस और दो अड़तीस। निकालना क्या है हमें इसका फोर्थ प्रोपोर्शनल। फोर्थ प्रोपोर्शनल के लिए हम पहले भी दो बार फॉर्मूला डिस्कस कर चुके हैं, बी सी बटे ए, बी की वैल्यू तीस, सी की वैल्यू अड़तीस बटे में ए, ये ए है, ये बी है, ये सी है, उन्नीस दूनी अड़तीस, तीन दूनी छः, यानी कि साठ हमारा आंसर है। साठ हमें कहाँ दे रखा है, ऑप्शन नंबर बी पे। इक्कीस का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। बाईस का देखो, बाईस में क्या है, संख्याएं ये सारी चतुर्थ अनुपात में है, फोर्थ प्रोपोर्शनल सेम क्वेश्चन है, फॉर्मूला लगाना है, बी सी बटे ए, बी गुना सी बटे ए, फोर्टी एट अड़तालीस और दो हज़ार बाईस के ही क्वेश्चन है ये, H C M head constable ministerial दो हज़ार बाईस का क्वेश्चन है। कितना इजी है देखो, क्या था, सिर्फ फॉर्मूला, और जिसको फॉर्मूला नहीं पता ना उसको ये क्वेश्चन इतना मुश्किल लगेगा जैसे पता नहीं कौन सी महाभारत पूछ ली हो, ठीक है। तो सबसे मेन है इनके अंदर फॉर्मूले याद करने हैं हमें। नेक्स्ट आ जाओ, मध्यानुपात। मध्यानुपात under the root A B, हमें ये निकालना है, ठीक है, फॉर्मूला पता है। अब देखो क्या दे रखा है, under the root A value क्या है मेरे पास, ये पूरी ए है, ये पूरी बी है, मुझे दे रखा है ए माइनस बी की क्यूब। ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को, यहाँ दे रखा है मुझे ए प्लस बी की क्यूब, ठीक है।
ये होगी ए वैल्यू गुना बी, बी दे रखा है मुझे ए माइनस बी और यहाँ पे गिवन है ए प्लस बी, ठीक है, ये वाली वैल्यूज मुझे दे रखी है। अब देखो हमें चीज़ें रहती है A minus B A plus B, इसको मैं क्या लिख सकती हूँ, A square minus B square लिख सकती हूँ, A plus B A minus B को A square minus B square लिख सकते हैं हम लोग, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब देखो यहाँ इस तीन को भूल जाओ कि है ही नहीं, यहाँ पे भी कुछ तीन नहीं दे रखा, यहाँ पे भी नहीं दे रखा, ठीक है, ये वही बन गया A minus B A plus B, क्या होता है A square minus B square, यानी कि A square minus B square, और पूरी की पावर कितनी थी, तीन थी। यहाँ पे भी वही हो गया A square minus B square, यानी रूट में चल रही है सारी चीज़ें, ध्यान रखना ये सारी चीज़ें मुझे रूट में दे रखी हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे पावर तीन है और एक पावर ये होगी, एक होगी ना चार, तो मैं लिख सकती हूँ A square minus B square की टोटल पावर कितनी है, चार, ठीक है। अन, अंदर चार पावर है, बाहर आके कितनी पावर हो जाएगी, A square minus B square की पावर दो, यानी कि A square minus B square का होल स्क्वायर हमारा राइट आंसर होता है। कहाँ दे रखा है, ऑप्शन नंबर ए पे ही दे रखा है मैम, नीचे जाने की जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर चौबीस, last second question of our class. इसमें दे रखा है x का मान निकालना है, समानुपात में दे रखे हैं ना, प्रोपोर्शन के अंदर दे रखे हैं, जैसे इक्कीस रेशो साठ, सात रेशो एक्स। देखो इक्कीस बटे साठ, ठीक है, इसका मतलब होता है बराबर है सात बटे एक्स के, ठीक है, सात बटे एक्स के। इक्कीस से मैं सात कैसे बना सकती हूँ, इक्कीस से सात बनाने के लिए मुझे इक्कीस को तीन से भाग करना पड़ेगा, तभी तो तीन सात इक्कीस आया है, यानी कि मैं इस वैल्यू को भी तीन से भाग कर दूंगी, मेरा आंसर आ जाएगा एक्स की वैल्यू बीस, मेरा आंसर आ जाएगा यहाँ से एक्स की वैल्यू बीस, बीस यानी कि ऑप्शन नंबर ए। डायरेक्ट बता दिया फॉर्मूले से। देखो यहाँ से मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करा के एक्स की वैल्यू निकाल दूँ, कैसे, ये आ जाएगा मेरे पास इक्कीस एक्स बराबर है सात गुना साठ, एक्स की वैल्यू आ जाएगी सात एकम सात तिया तीन दूनी छः जीरो, यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई, ठीक है। तीसरा हम इसको कैसे निकाल सकते हैं, इक्कीस बटे साठ बराबर है मेरे पास सात बटे एक्स, इसको काट लूँ, तीन दूनी छः और ये तीन सात इक्कीस, सात की वैल्यू सात यानी कि एक का मान एक, तो बीस की वैल्यू भी कितनी आएगी यहाँ पे बीस, बीस का मान बीस। तीन मेथड से बता दिया, लिख दूँ, ये फर्स्ट है हमारा, ये सेकंड है और ये हमारा थर्ड है। आपका जिससे मन करे, जिससे आपको समझ आए, अपना कर लेना। नेक्स्ट आते हैं लास्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव। इसमें क्या दे रखा है, तीसरे अनुपातिक का वर्ग कितना है, थर्ड प्रोपोर्शनल का स्क्वायर पूछ रखा है, यानी कि पहले मुझे थर्ड प्रोपोर्शनल निकालना है इसका और उसके बाद मुझे उसका स्क्वायर निकालना है। थर्ड प्रोपोर्शनल आ जाओ, क्या फॉर्मूला है थर्ड प्रोपोर्शनल का, बी स्क्वायर बटे ए, बी ये हो गया ए, ये हो गया बी, बी का स्क्वायर बटे ए।
बारह तीय छत्तीस, तीन चौके, यानी कि मुझे अब चार का स्क्वायर निकालना है, कितना आ गया सोलह, चार का स्क्वायर कितना होता है सोलह, तो यहाँ से कितना आ गया मेरे पास, वैल्यू कितनी आ गई sixteen, option number B. Okay, इतने ही क्वेश्चंस हैं, बाकी के क्वेश्चंस हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आई होप आपको समझ आता होगा, जो समझा रही हूँ, समझाना चाह रही हूँ वो समझ आती होंगी चीज़ें, ठीक है। उसके अलावा अगर कुछ दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर ये लगता हो मैं इंग्लिश की टर्म्स ज़्यादा यूज़ करती हूँ तो बता देना, अगर ये लगता हो कि हिंदी की ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ मुझे इंग्लिश में करना है तो वो बता देना। मैं दोनों लैंग्वेजेस में पढ़ाने की कोशिश करती हूँ, उसमें और कर सकती हूँ, मतलब अगर आप बताओगे तो मैं और कोशिश करूँगी, ये कह रही हूँ। ओके, इतना ही था बस इसमें। Wish you very all the best, thank you.